जय हिंद। चलिए आज देखते हैं क्लास टेंथ गणित है prashnawali 4.2। यहाँ पर पहला नंबर प्रश्न देखिए क्या है, बोला गुणनखंड विधि से निम्न द्विघात समीकरणों के मूल ज्ञात करें। देखो यहाँ पर जो ज्ञात क्या चीज करना है, मूल ज्ञात करना है। क्या चीज ज्ञात करना है, मूल। और आपको ये हमेशा याद रखना है कि जब भी द्विघात समीकरण रहेगा, जब भी द्विघात समीकरण रहेगा तो उसमें कितने मूल ज्ञात होंगे, दो। यानी मूलों की संख्या क्या निकल करके आएगा, दो। यहाँ पर जो हम लोग पढ़ेंगे तो इस चैप्टर में हम लोग टोटल कितने विधि पढ़ेंगे, तीन विधि पढ़ेंगे। लेकिन जो यहाँ पर फोर पॉइंट अगर prashnawali देखें टू में, तो 4.2 में सिर्फ कौन सा विधि से बनाना है, गुणनखंड विधि से। जब आगे हम लोग चलेंगे 4.3 तो वहाँ पर आपको एक दो विधि और सिखाएंगे, एक पूर्ण वर्ग विधि और एक द्विघात सूत्र। ठीक है, तो अभी जो हम लोग सीखने वाले हैं वो सीखने वाले हैं गुणनखंड विधि। तो सबसे पहले अगर इसके बेसिक्स के हम लोग बात करें तो देखिए यहाँ पर बेसिक्स क्या है। पहला जो नंबर क्वेश्चन है उसको बेसिक के साथ पढ़ाते हैं, पहला नंबर क्वेश्चन को बेसिक के साथ। तो देखो यहाँ पर अगर देखोगे जब भी, तो यहाँ पर क्वेश्चन में आपको तीन गो पद दिया रहेगा। कितने पद दिए रहेंगे, तीन पद, है ना। अब पद क्या होता है वो चीज़ आप लोग जानते होंगे, जानते हैं कि नहीं जानते हैं। पद हम बताए थे, ऐसे आप गिनिएगा। देखिए प्लस माइनस के ये जहाँ रहता है वहाँ पर वहीं से पद गिनाता है। जैसे देखो एक्स स्क्वायर और इसके पहले माइनस का चिन्ह है तो यानी एगो अलग पद हो गया, तो ये दो, दो पद और ये भी माइनस माइनस रहे या प्लस रहे कुछ भी रहे तो वो पद अलग हो जाएगा। तो यानी एक दो तीन, इसमें टोटल कितने पद हैं, तीन पद हैं। समझ में आ गया। तो तीन पद आपको दिया रहेगा, तीन पद आपको दिया रहेगा। जब भी याद रखना है कि अगर क्वेश्चन सजा करके नहीं दिया गया है, क्वेश्चन अगर सजा करके नहीं दिया, सजा करके देने का मतलब क्या हुआ कि सबसे पहले स्क्वायर वाला आना चाहिए। सबसे पहले क्या चाहिए आएगा, स्क्वायर, क्योंकि द्विघात समीकरण में सबसे पहले क्या आना चाहिए, स्क्वायर। इसका अगर सामान्य रूप की बात करें तो क्या होता है, A x square plus B x plus C बराबर जीरो, यही होता है सामान्य रूप। अब जरा देखना है तो सबसे पहले क्या चीज वाला होना चाहिए, स्क्वायर वाला, उसके बाद क्या चीज वाला होना चाहिए, एक्स वाला, उसके बाद क्या होना चाहिए, अचर पद। तो जरा यहाँ पर क्वेश्चन को देखो बढ़िया से, तो क्या ये सजा हुआ है या नहीं है, यानी सबसे पहले स्क्वायर वाला है या नहीं है, तो है। उसके बाद एक्स वाला है या नहीं है, है। उसके बाद अचर पद है या नहीं है, है। तो ये क्वेश्चन सजा हुआ है। अगर नहीं सजा हुआ रहता, जैसे फॉर एग्जांपल की बात कर लें, क्वेश्चन आपको ऐसा रहता, देखिए three x plus x square minus दस बराबर जीरो। तो जरा बताइए तो ये क्या क्वेश्चन सजा हुआ है, नहीं है। तो सबसे पहले इसको आप क्या करिएगा, सजाइएगा। तो सजाने का मतलब जो एक्स स्क्वायर प्लस में ये बाद में दिख रहा था इसको पहले ले आना है, यानी सबसे पहले कौन ची वाला लिखेंगे, एक्स स्क्वायर वाला लिखेंगे, उसके बाद क्या चीज़ वाला लिखेंगे, एक्स वाला। तो यह भी प्लस में थ्री एक्स है, है कि नहीं है। अब माइनस में दस बराबर जीरो। तो सजाने के लिए अब सभी को आपको आ गया, सभी लोगों को आ, आ गया सजाने के लिए। तो यानी सबसे पहले अभी हम सब क्या चीज़ की बात कर रहे हैं, बेसिक्स की बात कर रहे हैं। हम आपको बताए हैं कि सबसे जो पहला इसमें प्रश्न है, ये प्रश्न आपको बेसिक के साथ पढ़ाया जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो है आपको डायरेक्टली बताया जाएगा। यानी पहला आप अगर बेसिक समझ जाते हैं तो उसके बाद सब में तो वही बेसिक काम करेगा, करेगा कि नहीं करेगा।
तो बेसिक्स में अगर सबसे पहला पॉइंट्स को देखा जाए तो सबसे पहला पॉइंट क्या करेंगे हम लोग, सजाएंगे। क्या करेंगे, सजाएंगे। ये चीज़ तो आपको याद हो गया कि जब भी द्विघात समीकरण रहेगा तो उसमें मूलों की संख्या कितने निकलेंगे, दो निकलेंगे। बोलिए इस समय तो कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अब अब देखो अगर क्वेश्चन सजा हुआ है तब तो उसको डायरेक्टली हम लोग बनाएंगे, लेकिन अगर क्वेश्चन नहीं सजा हुआ है तो उसको सबसे पहले क्या करेंगे, सजाएंगे। तो क्या क्वेश्चन को हम लोग सजा दिए हैं? ये देखो क्वेश्चन तो ऑलरेडी पहले से ही सजा हुआ था, सजा हुआ था कि नहीं? तो याद इसमें रखना है, रू-, रूल देखते चलिए। सबसे पहले क्या करना है, जो पहला पद है, सबसे पहला रूल में याद देखिए, ऐसे तो पहला रूल यही हो गया आपको कि सबसे पहले क्या करना है, सजाना है। और रूल नंबर टू देखो क्या है, रूल नंबर टू में कहता है कि पहला पद और तीसरा पद को गुना करें, पहला पद और तीसरा पद को गुना करें। समझ में आ गया? तो गुना करोगे तो क्या चीज निकल के आएगा, जल्दी बताओ। गुणनफल निकल कर आएगा। उसको क्या कहते हैं हम लोग, गुणनफल कहते हैं। उसको क्या कहते हैं, गुणनफल कहते हैं। जो गुना करने पर हमें प्राप्त होता है उसको क्या कहते हैं, गुणनफल कहते हैं। समझ में आ गया? जैसे मान लेते हैं हम आपको दिए हैं दो गुने चार, दो गुने चार, तो इसको गुना करने पर क्या आएगा, आठ। तो ये आठ को हम लोग क्या कहते हैं, गुणनफल कहते हैं। अब समझ में आ गया गुणनफल किसको कहते हैं, जो गुना करने पर प्राप्त होता है, इसी को इंग्लिश में प्रोडक्ट कहते हैं। समझ में आ गया? अब देखिए तो सबसे पहला तो रूल यह है कि सजाएंगे। दूसरा रूल क्या है, दूसरा रूल क्या है, सबसे पहला रूल है ना यही है कि सजाएंगे। और दूसरा रूल है कि पहला पद और तीसरा पद को गुना करेंगे। अब उसके बाद जो गुणनफल आएगा, जो उसके बाद गुणनफल आएगा ना, अब दू-, ए, तीसरा नंबर रूल देखिए क्या है, दू-, दूसरा पद को, दूसरा पद को दो पद में विभक्त करेंगे। दो पद में विभक्त का मतलब होता है तोड़ना, दो गो पद में तोड़ेंगे। आप तोड़ेंगे ना तो ऐसा होना चाहिए कि जोड़ने या घटाने पर, जोड़ने या घटाने पर दूसरा पद आ जाए,
या बीच हो।
दूसरा पद आ जाए। और आ, इसमें और याद रखना कि गुना करने पर, गुना करने पर गुणनफल आ जाए।
करने पर गुणनफल।
किसका गुणनफल आ जाए, पहले और,
पहला दूसरा पद का गुणन।
पहले और तीसरे पद का, पहले एवं तीसरे पद का। शॉर्ट में यहाँ पर लिखें, ऐसे आपको हम बोल दिए हैं तो आप लिख लीजिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर तो सबसे पहले क्या करना है कि सजाना है, और सजाने के बाद क्या काम करना है आपको, पहला पद ये है और तीसरा पद ये है, तो ये दोनों का गुना करना है। तो जरा ये दोनों को गुना करिए। अब चलिए हम लोग बनाते हुए चलते हैं। अब देखिए इसको जरा गुना करिए तो यानी एक्स स्क्वायर गुने दस करेंगे, गुने माइनस दस है ना, माइनस में है तो माइनस दस लिखेंगे, तो क्या आएगा, माइनस दस एक्स स्क्वायर आएगा, माइनस दस एक्स स्क्वायर आएगा। अगर इसमें भी हम बात करें तो चलिए देखिए यहाँ पर अब पहला पद जैसे उसको लिख दीजिए, तो पहला पद इसमें क्या है, एक्स स्क्वायर, और ये माइनस दस के माइनस दस लिख दीजिए, अब बराबर जीरो के बराबर जीरो भी लिख दीजिए। अब बीचे वाला पद के तो हमको दो गो में विभक्त करना है, इसी को ना विभक्त करना है, समझ में आ गया? तो यहाँ पर जो अगर गुना किए थे तो क्या आया था? अगर अचर पद में हम लोग बात कर लें तो अचर में यहाँ पर क्या आया है? दस। यानी एक्स बाई पर आप नहीं जाइए। यहाँ पर जैसे एक्स बाई है, हो सके तो अगला में ए बी भी दे सकता है, कुछ भी दे, सॉरी एक्स वाई बोल रहे हैं, खाली एक्स है, एक्स है कि नहीं है, तो यानी एक्स पे नहीं जाना है। अब अगर बात करें तो अगला क्वेश्चन में ए भी दे सकता है, बी भी दे सकता है, मतलब चर राशि के जगह पर वो कुछ भी यूज कर सकता है, उससे घबराने की आपको बात नहीं। यहाँ पर देखो, यहाँ पर टी भी रह सकता है, यानी T square minus three T minus ten, तो सबसे घबराने की बात नहीं है। यहाँ पर टी का दो गो मान निकल के आएगा, यहाँ पर किसका दो गो मान निकलेगा? एक्स का, एक्स का, क्योंकि यहाँ पर एक क्वेश्चन में क्या चीज दिया गया है? एक्स। अगर टी दिया रहेगा तो टी का दो गो मान, यू दिया रहेगा तो यू का दो गो, तो उस सबसे घबराने की बात नहीं, उस सबसे आप नहीं घबराइएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर हम बता रहे हैं वैसे ही सब रूल में काम कायम करेगा। कौन सा विधि बनाते समय? गुणनखंड विधि। अभी हम लोग पढ़ भी रहे हैं कौन सा विधि से? गुणनखंड विधि, तो घबराना नहीं है, चलिए आराम से देखते जाइए। अब उसके बाद इसको दो गो टर्म बनाना, दो गो बनाना है ना, तो इसको बनाने के लिए समझ में आ गया, दो गो टर्म बनाना है ताकि जोड़ने या घटाने पर क्या आना चाहिए? माइनस तीन, और गुना करने पर क्या आना चाहिए? माइनस दस। समझ में आ गया? अगर एक्स भी जोड़ लेते हैं तो चलिए, यानी जोड़ने या घटाने पर माइनस थ्री एक्स आना चाहिए, आना चाहिए कि नहीं? अगर गुना करने पर क्या आना चाहिए? माइनस दस एक्स को। अब समझ में आ गया? तो एक्स पर उतना ध्यान नहीं दो, समझ में आ गया, एक्स से कोई दिक्कत नहीं होगा, एक्स आप दोनों में जोड़ दीजिएगा। यहाँ पर देखिए, अगर पद देख रहे हैं, समझ, सॉरी, अगर अचर राशि देख रहे हैं तो क्या है? दस, आप दस का क्या निकाल लीजिए? एलसीएम, तो क्या आएगा? दो पचे दस। तो इसको बताओ क्या हम लोग, या एक बार आओ लगाना चाहे हो तो आओ लगा सकते हो, लगा सकते हो कि नहीं? तो यानी आप इसको क्या लिख सकते हैं? दो गुने पाँच गुने एक। जरा ध्यान दो कि जोड़ने या घटाने पर क्या लाना है, जोड़ने या घटाने पर माइनस तीन आना चाहिए। जरा ध्यान दो बढ़िया से। तो इसमें से दो गो टर्म बनाना है, इसको से के गो टर्म बनाना है? दो गो। तो एगो ले लेते हैं, देखो एगो ई दोनों को गुना कर, एगो ई ले लो एक ले तो दो आ गया, आ एगो ई दोनों को गुना करेंगे तो क्या आएगा? पाँच। तो एगो ले लेते हैं दो और एगो ले लेते हैं पाँच। वो आपको निर्भर करेगा जो बीच में लाना है ना उसके ऊपर, उसी के ऊपर निर्भर करेगा कि आप दो पाँच लेने से काम होगा या दस एक लेने से काम होगा। जैसे देखो इसमें पद बनाने के लिए तो ये भी बना सकते हो, दो पचे दस, आ एगो एक बच गया, समझ में? तो एगो दस एगो एक भी ले सकते हो। तो दस अगर एक लेंगे, दस एक लेंगे तो जरा बताओ कि दस में एक जोड़ेंगे तो क्या आएगा? ग्यारह। दस में एक घटाएंगे तो नौ, जबकि हमको तो नौ लाना नहीं है ना ग्यारह लाना है, ना ना लाना है, हमको तीन चाहिए। समझ में आ गया? तो जरा ध्यान दो, अगर पाँच में से दो घटाएंगे तो क्या आएगा? तीन आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? लेकिन अगर इसको हम बड़ा कर देते, सॉरी इसको माइनस में कर देते हैं तब तो माइनस में आ जाएगा मान। आपको ध्यान यही लगाना है कि अगर माइनस में लाना है, अगर माइनस में लाना है तो बड़का को माइनस में लेना पड़ेगा। बड़ा जो रा, राशि यहाँ पर आएगा अचर पद, उसको क्या चीज में लेना पड़ेगा? माइनस में। तो यहाँ पर माइनस एगो पाँच और एगो प्लस में दो। यहाँ पर बताओ तो क्या चीज में दिया गया है? एक्स चर राशि है तो एक्स दिया हुआ है तो इसमें भी एगो एक्स लगा दो, एगो इसमें भी, और यही दोनों को उठा करके कहाँ लिख दो? यहाँ पर, यानी प्लस में टू एक्स और माइनस में फाइव।
अब समझ में आ गया? यानी दो गो टर्म ऐसा बनाना है कि देखो ये दोनों को जरा आप जोड़ो या घटाओ तो माइनस पाँच एक्स में से प्लस टू एक्स जाएगा तो माइनस तीन एक्स बचेगा कि नहीं? तो बोलो बीच वाला पद आ रहा है कि नहीं आ रहा? दूसरा पद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आइए दोनों को जरा गुना करो तो पाँच दूनी दस, माइनस में दस आएगा क्योंकि माइनस में वो प्लस माइनस माइनस हो जाता है। और बोलो एक्स गुने एक्स, एक्स स्क्वायर होगा, तो बोलो माइनस दस एक्स स्क्वायर भी आ रहा है, आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो गुना करने पर ये गुणनफल आ रहा है और जोड़ने या घटाने पर बीच वाला पद आ रहा है, तो घबराने की कोई बात नहीं है। चलो अब ये काम हो गया। अभी दोनों दो दो को टर्म बना के दो दो को में क्या कर लेना आपको, एलसीएम ले लेना। दो दो पद में आप एलसीएम सॉरी एलसीएम कॉमन ले लेना है। क्या चीज ले लेना है? कॉमन लेना। तो देखो कॉमन अगर देखें तो जरा देखें तो यहाँ पर के गो एक्स, यहाँ पर एक्स स्क्वायर का मतलब दो गो है, दो गो एक्स गुने एक्स हो रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा? और यहाँ पर कितना है, एक गो। तो दोनों में अगर देखो तो दोनों में एक का गो तो जरूर है, है कि नहीं है? तो एक गो कॉमन ले लो। अब और कुछ मिलने वाला है, यहाँ दो है, यहाँ तो नहीं है, नहीं ना है, तो नहीं है तो छोड़ दो। तो यहाँ पर इससे अगर इसमें से ये एक्स कॉमन निकालने का मतलब क्या है कि इसमें एक्स से भागा दो, एक्स से, तो बताओ ये एक्स स्क्वायर था, इसको एक्स से भागा करो तो एगो से एगो कट गया, क्या बचा? एक्स, एक्स बचा। अब देखो प्लस आई भी प्लस है ना, तो प्लस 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 हो जाएगा। अब जरा देखो ये टू एक्स है ना, तो टू एक्स आ कॉमन क्या चीज निकाले था, एक्स, तो एक्स से भागा दो तो एक्स एक्स कट गया, तो क्या बचा, दो। अब समझ में आया? ये मतलब साइड में कर रहे हैं, आप डायरेक्ट भी ऐसे कर सकते हैं कि एगो एक्स से एगो एक्स खत्म हो गया तो क्या बचा इसमें, दो। अब इसमें जरा देखो तो अगर बढ़िया से देखो तो पाँच और दस ये दोनों में कुछ कॉमन है, तो देखो पाँच कॉमन दोनों में है, क्योंकि पाँच का के पहाड़ा में भी आएगा और पाँच का के पहाड़ा में ये भी आएगा, यानी पाँच के टेबल में ये भी आ रहा है, पाँच के टेबल में भी आ रहा है। अगर दोनों चीज आ रहा है तो कॉमन हो सकता है। समझ में आ गया? तो दोनों के टेबल में क्या आ रहा है, पाँच। आ एक से यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं है, तो दोनों में रहेगा तब तो होगा कॉमन, तो यहाँ नहीं है तो इसका मतलब बताओ ये अब इतने निकलेगा। तो अब कॉमन निकालने का मतलब क्या है कि बताओ जैसे माइनस पाँच एक्स है, अब भागा भी कितना से देंगे, माइनस, जो कॉमन निकालें उसी से ना, तो बोलो माइनस से माइनस खत्म हो गया, अब पाँच से पाँच खत्म, तो क्या बचा, एक्स। अब दूसरा में क्या है, माइनस दस, तो माइनस दस को कितना से भागा, माइनस माइनस खत्म, पाँच दूनी दस, तो माइनस माइनस खत्म यानी कौची में आ गया, प्लस में ना, तो प्लस टू। अब जरा बढ़िया से देखोगे तो ये और ये तुमको समान दिखता होगा, तो एगो तो यही लिखा जाएगा यानी एक्स प्लस टू, और एगो और क्या लिखाएगा, ये दोनों का कॉमन लिखाएगा। तो बताओ इसको में कॉमन क्या निकला था, एक्स, और इसमें कॉमन माइनस पाँच बराबर जीरो। अब देखो कुछ नहीं करना, एगो एक्स प्लस टू बराबर जीरो, एक बार इतना के बराबर जीरो कर देना और एक बार इतना के बराबर जीरो, तो बताओ एक्स बराबर क्या हो जाएगा, माइनस टू, और एगो एक्स बराबर पाँच। तो यहाँ पर मूल क्या क्या निकल के आ गया बताओ तो, यानी मूल बराबर क्या क्या आ गया, माइनस दो कॉमा पाँच। बोलो कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है। अब अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, प्रश्न संख्या टू। अब इसको, इस सबको थोड़ा सा साफ करते हैं। अब बोलो यहाँ पर जो हम बेसिक था वो बता दिए हैं। अब जरा देखिएगा फिर से, अब फिर से वही काम होगा कि नहीं होगा? पहला और लास्ट वाला को गुना करिए, आप पहला लास्ट वाला को जैसे वैसे लिख दीजिए, लिखाएगा कि नहीं? और बीच वाला को दो टर्म में तोड़ के लिखना। तो जरा बताइएगा दो और छः को गुना करेंगे तो कितना आएगा? बारह, माइनस में ना आएगा क्योंकि माइनस छः है, तो माइनस बारह आई एक्स स्क्वायर भी आएगा। तो इस सब पर तो ध्यान ही नहीं देना, आप बारह का क्या निकालिए, तो बोलिए दो छक्का द्वितीय और तीन एकम तीन। अब बोलो इसको क्या लिखोगे, दो गुने दो गुने तीन गुने एक। अच्छा जरा ये बताओ, जोड़ने या घटाने पर हमको कितना लाना है? एक्स का मतलब एक होगा, एक से गुना हो रहा होगा एक्स, तो या जोड़ने या घटाने पर हमें क्या लाना है, एक। तो जरा दो को पद बनाना है ना, जरा बढ़िया से देखो। अगर हम मान लेते हैं एगो ले लिए दो, एगो ले लिए दो, तो एगो बाद बाकी बचा जो सब लेना पड़ेगा, तो दो तिया छः, तो एगो ले रहे हैं दो आ एगो ले रहे हैं छः, जरा बढ़िया से ध्यान दो। तो दो अगर मान लेते हैं छः में से दो घटाएंगे तो कितना बचेगा, चार, है ना। जोड़ने या घटाने पर ना लाना बीच वाला, तो क्या बचेगा, चार। अगर तो चार तो हमको चाहिए नहीं, तो बोलो ये तो सूट नहीं कर रहा। अगर जोड़ेंगे तो छः दो आठ, ये भी सूट नहीं कर रहा, तो मतलब इसको से नहीं काम चलेगा, इसको से काम नहीं चलेगा। अब जरा दूसरा सोचो, है ना, इसी को फिर से लिखते हैं, तो दो गुने दो गुने तीन गुने एक। अब में जरा ये दो गो ले लो, अब बाद बाकी बच्चा जो एगो और लेना पड़ेगा, तो एगो आ रहा है चार और एगो आ रहा है तीन, जरा चार में तीन जोड़ेंगे तो सात आएगा, काम तो नहीं बन रहा है, ठीक है। घटा के देखो, चार में तीन घटाएंगे एक आएगा, लग रहा है कि सूट कर रहा है, कर रहा है कि नहीं। अब बताओ, तो एगो ले लेंगे चार और एगो ले लेंगे तीन, एगो ले लेंगे चार और एगो ले लेंगे तीन। लेकिन जरा ये बताओ, तुमको प्लस में एक चाहिए या माइनस में? प्लस में एक चाहिए, तो प, यानी प्लस बड़ा वाला को प्लस में लेना पड़ेगा, और इसको क्या चाहिए में माइनस, और एक्स में दिया हुआ है ना, तो दोनों में एक्स एक्स लिख दीजिए। अब समझ में आ रहा है, बस कुछ नहीं करना, उसका एलसीएम निकालिए, दो गो में सूट कर देना है उसको। अब देखो एगो हो गया प्लस में चार एक्स, प्लस में आएगा और क्या हो गया माइनस में तीन एक्स। बोलो दो गो टर्म में टूट गया कि नहीं टूट गया? अब इसको जरा घटाओ तो, तो चार एक्स में से तीन एक्स चला गया तो एगो एक्स बचेगा, देखो तो आ रहा है कि नहीं बीच वाला। आई दोनों को गुना करो, चार तिया बारह, अब प्लस माइनस माइनस ना होगा तो माइनस बारह आई एक्स गुने एक्स, एक्स स्क्वायर, माइनस बारह एक्स स्क्वायर भी आ रहा है गुना करने पर, ठीक है। अब आगे देखो जरा, ये दोनों में कॉमन देखो तो, देखो दो आई यहाँ चार है, तो दुक्का के टेबल में दो भी आएगा और दुक्का के टेबल में चार भी आएगा, तो जिससे दोनों आएगा वही ना कॉमन होगा, तो दो से दोनों आएगा। और यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर एक्स है, तो एक का वो तो कम से कम दोनों में है, तो एक को कॉमन निकाल लो। अब देखो, अब अगर तुमको नहीं समझ में आया तो कौची बोले भाग करो, तो यहाँ पर क्या है टू एक्स स्क्वायर है, अब भागा कितना से दोगे जो कॉमन निकाले हो, तो बोलो टू से टू खत्म हो गया, एगो एक्स से एगो एक्स खत्म, तो क्या बचा एक्स। अब प्लस है प्लस, यहाँ पर क्या है चार एक्स, अब बटा में क्या दोगे, तो बोलो एक्स से एक्स खत्म, दो दूनी तो क्या बचा दो। अब माइनस, अब देखो जरा बढ़िया से देखो, तीन का के टेबल में तीन भी आएगा और तीन का में छः भी आएगा, तो तीन कॉमन हो सकता है कि नहीं। अब एक्स तो इस यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं है, तो अब तो कॉमन नहीं होगा कुछ। अब बताएं, अभी हम बताएं कि अगर नहीं आपको कॉमन निकालने आ रहा तो आप क्या करिए, भागा दीजिए। तो यहाँ क्या है थ्री एक्स, और भागा कितना से देना, माइनस तीन से, तो माइनस माइनस खत्म, तीन से तीन कट गया, क्या बचा एक्स, प्लस में एक्स बचा ना। अब देखो माइनस छः को भागा कितना से दोगे, माइनस थ्री से, तो माइनस माइनस खत्म, तीन दूनी तो क्या बचा, प्लस में टू बचा। अब समझ में आ रहा है ना। अब देखो ये दोनों का कॉमन देखो तो एगो सेम है, तो एगो तो लिखाएगा यही एक्स प्लस टू, और एगो ये दोनों में जो कॉमन आया था तो टू एक्स, और यहाँ पर क्या आया था बराबर में जीरो। अब जरा देखो एगो एक्स प्लस टू बराबर जीरो कर दो, होगा कि नहीं, एगो इतना बराबर जीरो और एगो आओ टू एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो, यानी एगो इतना बराबर जीरो। अब बोलो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, माइनस दो। यहाँ पर बताओ टू एक्स बराबर तीन आएगा, ये माइनस में था उधर जाएगा तो प्लस, एक्स का मान क्या आ जाएगा थ्री बटा दो। अगर यहाँ पर मूल के बात करें हम लोग तो मूल क्या आएगा निकल के बताओ तो, तो मूल बराबर एगो माइनस दो और एगो हो गया थ्री बटा में दो। बोलो कोई प्रॉब्लम है? नहीं है। तो इसी तरह से आपको प्रश्न को बनाना है। अगला जरा प्रश्न को देखिए, अगला प्रश्न को देखिए। तो अगला प्रश्न में देख रहे होंगे तो रूट में है, तो रूट भी देख के आपको घबराना नहीं है। चलिए रूल क्या बताए थे, पहला लास्ट वाला को गुना करना। तो जरा बताइएगा गुना करेंगे यानी रूट दो को गुना करेंगे कितना से, पांच रूट दो से। आ एक्स एक्स है तो एक्स एक्स को अभी रहने दो, एक्स को रहने दो, या लिखना चाहते हो तो लिख भी दो, लेकिन उससे कोई घबराने की बात नहीं। मेन तो संख्या का ना हम लोग एलसीएम निकालते हैं। अब जरा देखो ये दोनों को संख्या से संख्या गुना होगा, तो पाँच के पाँच और रूट दो और रूट दो क्या होगा, रूट चार, आ एक्स स्क्वायर के एक्स स्क्वायर, तो पाँच के पाँच आई चार बाहर आएगा कि नहीं आएगा रूट से, तो बाहर आएगा तो क्या बचेगा दो, आई एक्स स्क्वायर गुने। अब बोलो क्या आ गया दस एक्स स्क्वायर। तो बताओ इसी का ना हम लोग एलसीएम निकालेंगे, तो जरा दस का एलसीएम निकालो, तो दो पचे, चलो ठीक है, ये क्या निकल के क्या है दो गुने पाँच गुने एक। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, जैसे पहला लिखा हुआ है जैसे लास्ट वाला लिखा हुआ है उसे लिख दो। बोलो लिखेंगे कि नहीं, तो यानी पहले में क्या है रूट टू एक्स स्क्वायर और लास्ट में क्या है पाँच रूट बराबर में जीरो। बोलो यहाँ तक में तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इसी को ना दो गो टर्म बनाना है, तो बताओ जोड़ने या घटाने पर सात लाना है।
तो प्लस टू
तो देखो एगो ले लेते हैं ई वाला और एगो ले लेते हैं ई, तो यानी दो और एगो पाँच, दो और एगो पाँच। अब जरा ये बताओ कि क्या ये दोनों दोनों को जोड़ने पर आएगा सात या घटाने पर? जोड़ने पर सात आ रहा है तो चलो ये सूट कर जाएगा, करेगा कि नहीं, यानी ठीक ठाक लग रहा है। अब बताओ एक्स लाना है ना, अब प्लस में सात लाना है तो दोनों को क्या चीज में दे दो, क्योंकि दो और पाँच जोड़ेंगे सात हो जाएगा। अब एक्स में है तो एक्स एक्स दोनों के साथ में दे दो। तो चलो देखो, यानी पहला वाला को लिख देते हैं प्लस टू एक्स और दूसरा वाला को फाइव एक्स, हो गया काम। यानी कभी भी रूट भी देख के घबराना आपको नहीं है, बहुत ईजी प्रश्न रहता है सब, समझ में आ गया। अब जरा देखिए तो आप बढ़िया से देखिएगा, ये जो टू है ना, टू, जरा देखो तो टू को आप रूट दो गुने रूट दो लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं, क्योंकि देखो इसको गुना करेंगे तो क्या आएगा, रूट में चार, और जब इसको बाहर निकालेंगे तो दो, तो यानी बोलो दो आई दो बराबर नहीं लग रहा है, तो यानी इसी दो के लिए हम इतना लिख सकते हैं कि नहीं। तो जब इतना ई दो के लिए हम इतना लिख सकते हैं तो जरा बताओ कि यहाँ पर के गो है रूट दो गुने रूट दो, इसको दो गो लिख सकते हैं ना, तब आ, नहीं आएगा। देखो यहाँ पर नहीं समझ में आ रहा तो एक लाइन और बढ़ जाते हैं, रूट टू गुने एक्स स्क्वायर, अब प्लस देखो रूट दो आ गुने रूट दो, बोलो लिख सकते हैं कि नहीं, तो रूट चार आ जाएगा, अब बाहर निकालेंगे तो दो बचेगा कि नहीं, तो इतना को हम इतना लिखें, कोई दिक्कत नहीं। चलो अब जरा देखो, तो इसको ऐसी रहने दो क्योंकि यहाँ से पाँच कॉमन ले लेंगे, इसको ऐसी रहने दो। चलो देखो ये दोनों में जरा बताओ तो क्या क्या मिल रहा है, रूट दो यहाँ भी है तो निकाल लो, और यहाँ भी एक्स है और यहाँ दो गो एक्स है, तो एगो तो निकल जाएगा कम से कम। अब इसमें बताओ रूट दो एक, अब तुमको नहीं समझ में आया तो हम क्या बोले, भागा करो, तो संख्या कितना दिले है,
एक्स बस
रूट टू एक्स स्क्वायर है कि नहीं है, अब भागा कितना से दोगे जो कॉमन निकाले हो, तो बोलो रूट से दो से रूट दो खत्म हो गया, एक्स से एगो एक्स कट गया, क्या बचा एक्स, अब प्लस, अच्छा जरा यहाँ बताओ यहाँ पर क्या है, रूट दो गुने रूट दो आ, आ गुने एक्स है कि नहीं है, अब बटा में कितना से भाग करोगे जल्दी बताओ, रूट टू एक्स, तो बोलो रूट टू से रूट टू खत्म हो गया, एक्स से एक्स, तो क्या बचा रूट टू। अब प्लस ये दोनों में जरा बढ़िया से देखो तो पाँच इसमें भी है, पाँच इसमें, तो पाँच पाँच तो कॉमन हो ही सकता है, इसमें से पाँच निकल गया एक्स बचेगा। अब डायरेक्ट बता रहे हैं आपको, ठीक है, भागा उतना करते रहेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। अब बताओ पाँच इसमें से भी निकल गया तो क्या बचा, अब बराबर में जीरो। अब जरा देखिए ये वो तो दोनों का कॉमन सेम आ रहा है, तो यानी एक्स प्लस रूट दो हो जाएगा, और एगो क्या हो गया और रूट दो एक्स आप प्लस में पाँच बराबर में ज़ीरो। तो यहाँ पर एक्स प्लस रूट दो बराबर जीरो लिख सकते हैं, एगो तो एकरे बराबर आ एगो रूट टू एक्स प्लस पाँच बराबर जीरो। जरा इधर वाला को पहले सॉल्व करिए, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा माइनस में, और यहाँ क्या हो जाएगा रूट टू एक्स बराबर माइनस पाँच, एक्स बराबर क्या आ जाएगा माइनस पाँच बटा रूट टू, क्योंकि गुना में था भागा में हो जाएगा। यहाँ अगर मूल की बात करें हम लोग तो क्या क्या मूल निकल कर आ गया है, माइनस रूट टू और एगो माइनस में रूट सॉरी पाँच बटा में रूट, बोलो यहाँ तक में तो कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे प्रश्न देखते हैं क्वेश्चन नंबर, चलो देखो question number four. Question number four क्या है, two x square minus x plus one बटा में आठ है कि नहीं है। अब जरा बढ़िया से देखना है, तो यहाँ पर देख रहे हो तो बटा में क्वेश्चन है, अगर ये दोनों को गुना करेंगे तो गुना करोगे तो क्या आएगा, एक बटा चार आएगा, एक बटा चार, नहीं तो आप करके देख सकते हैं। जैसे देखिए दो गुने एक बटा आठ के गुना करोगे, यही दोनों का गुना करोगे, आ एक्स स्क्वायर के एक्स स्क्वायर लिखाएगा, तो बताओ दो चौके आठ, तो एक बटा चार आ रहा है कि नहीं आ रहा है। जरा ये दोनों को इसका एलसीएम निकालेंगे, इसका एलसीएम निकालेंगे, इसका एलसीएम है ना निकालेंगे, और दो टर्म में तोड़ेंगे ताकि माइनस एक आना चाहिए। देखो यहाँ पर एक्स जो है गुना हो रहा है कितना से, एक से, एक से गुना हो रहा है, लेकिन उसके साथ में और माइनस भी है ना, तो एक प्लस में नहीं बल्कि माइनस एक से गुना हो रहा है। किससे हो रहा है, माइनस। देखो अगर तुमको बटा वाला में ज़्यादा टेंशन होता है ना, कि ज़्यादा टेंशन होता है सर हमको, ठीक है, दिमाग ज़्यादा लगाना पड़ता है, तो देखो एकदम एक आसान ट्रिक याद रखो, ठीक है। क्या करना है कि सबसे पहले बटा में उसको रहने ही नहीं दो क्वेश्चन को, क्वेश्चन को बटा में नहीं रहने। अगर क्वेश्चन बटा में दिया हुआ है तो उसको क्वेश्चन को बटा में नहीं रहने। कभी भी अगर ऐसा प्रश्न आए और तुम लोगों को लगे कि हार्ड है तो वो उस, उस समय बटा में उसको रहने नहीं दो, तो बटा में नहीं रहने दो यानी सब उसका एलसीएम निकाल लो। क्या कर लो, बताओ, इस सब के नीचे कुछ नहीं है तो एक है। अब बताओ तो जरा सब का एलसीएम निकालेंगे तो क्या आएगा, आठ आएगा। अब बोलो ये एक से भागा करेंगे तो आठ आएगा, तो आठ से ऊपर में गुना होगा तो आठ दूनी सोलह एक्स स्क्वायर, और माइनस एक से तो आठ आएगा तो आठ एक्स हो जाएगा, और प्लस आठ का आठ एक आएगा एक। अब जरा ये बताओ कि ये तो सोलह एक्स स्क्वायर हो गया माइनस आठ एक्स और प्लस में वन, ये भागा में था उधर जाएगा तो गुना में। अब जरा ये बताओ कि सोलह x square minus eight x plus one, आज दोनों में गुना होगा तो क्या आएगा, जीरो। अब बताओ तो अब ये बटा में है, अब यह प्रश्न तो बटा में नहीं है, अब तो इसको बना सकते हो, तो यानी आपको वही दिमाग लगाना है। कभी भी अगर आपसे बटा में प्रश्न रहे ना, तो अगर आपको ज़्यादा हार्ड लग रहा तो डायरेक्ट आप उसका क्या करिए, एलसीएम निकालिए, वो एकदम नॉर्मल में आ जाएगा, यानी वो अब बटा में नहीं, भिन्न में नहीं रहेगा आप फिर, ठीक है। जब नॉर्मल आ गया तो अब क्या करना है, पहला तीसरा तो उसी लिखा जाता है, अब जरा बताओ कि ये दोनों को गुना करेंगे तो क्या आएगा, सोलह आएगा। अब सोलह का एलसीएम निकालिए तो बताओ दो अठी दो चौके आठ, दो दूनी चार, दो का दो। अब जरा गुना करिए, दो दो एक, इतने ना आएगा, ठीक है। जरा देखिए जोड़ने या घटाने पर कितना आना चाहिए, माइनस आठ आना चाहिए, माइनस आठ। तो जरा देखो तो अगर ले लेते हैं, अगर एगो ई लेते हो तो यानी एगो दो, अब तो बाद बाकी एगो बचा है सब लेना पड़ेगा, तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, तो यानी एगो आठ।
चार माइनस चार हो जाएगा।
और ये दोनों को जोड़ेंगे तो दस आ जाएगा, ये दोनों को में से घटाएंगे तो छः आएगा, तो यानी ये सूट नहीं कर रहा, दो और आठ नहीं लो, छोड़ दो इसको, कुछ दूसरा सोचो। तो देखो एगो दो आ दो और एगो ये पूरा ले लो, तो दो दूनी चार, और इधर भी क्या हो जाएगा चार। तो जरा बताओ तो ये दोनों को जोड़ेंगे तो क्या आठ आएगा, आ रहा है तो ठीक है, चलो इसको से काम देखो करके। तो देखो यानी जोड़ने पर माइनस आठ लाना है, माइनस आठ, तो दोनों को तो जोड़ेंगे लेकिन माइनस में आना चाहिए, तो यानी दोनों के आगे क्या दे दो, माइनस, एक्स में तो एक्स एक्स दे दो, तो यानी बताओ यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस में फोर एक्स और माइनस में फोर एक्स। अब जरा कॉमन निकालिए, बोलो चार का के टेबल में ये भी आएगा, सोलह भी आएगा, और चार में तो चार एगो तो निकल ही जाएगा, यहाँ एक्स स्क्वायर यहाँ एक्स है तो एगो तो निकल ही जाएगा। अब बोलो चार का पहाड़ा पर के बार में सोलह आएगा तो चार, एगो एक्स भी निकला है ना तो एक्स, अब माइनस के माइनस, चार का चार एक आएगा, एक एगो एक्स से एगो एक्स खत्म हो गया तो खाली एक ही ना बचा। अब देखो माइनस में ये दोनों में कुछ मिल रहा है, नहीं मिला, तो नहीं मिला तो क्या निकलेगा कॉमन, एक है ना, नहीं मिलेगा तो एक कॉमन लेना है। अब बताओ ये माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, चार एक्स हो जाएगा, और ये माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, एक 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 ही आएगा। अब बताओ एगो तो आ गया फोर एक्स माइनस वन, एगो तो आ गया फोर एक्स माइनस वन, और एगो और क्या आ गया है, एगो और आ गया, देखो ये दोनों का common four x minus one बराबर में जीरो। तो जरा बताओ दोनों को अलग अलग करके लिख देते हैं, लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे, तो यानी एगो हो गया फोर एक्स माइनस वन बराबर जीरो, और एगो और क्या हो गया फोर एक्स माइनस वन बराबर जीरो। तो बताओ तो फोर एक्स बराबर क्या आएगा, प्लस वन, एक्स बराबर क्या आएगा वन बटा में, यहाँ पर बताओ फोर एक्स बराबर क्या आएगा वन, एक्स बराबर क्या आएगा वन बटा में फोर। तो मूल क्या क्या निकल के आ गया, वन बटा फोर और वन बटा फोर, ठीक है। अब देखो लास्ट नंबर प्रश्न है, पहला का लास्ट प्रश्न है फाइव नंबर, तो यहाँ पर भी वही काम करेंगे, जो पहला और तीसरा है जैसे लिख दीजिए, लिख दिए। अभी दोनों का एलसीएम निकालो तो कितना आएगा दोनों को गुना करने पर, सौ आएगा। अब सौ का क्या करो एलसीएम, तो दो पचास आएगा, दो से पच्चीस, पाँच से पच्चीस, तो यानी इसको क्या लिख सकते हो, दो गुने दो गुने पाँच गुने पाँच गुने एक लिख सकते हो ना। बताओ जोड़ने या घटाने पर कितना लाना है, माइनस बीस, माइनस बीस। तो जरा देखो तो अगर एक ले लेते हैं दो दूनी चार और एक ले लेते हैं पचे पच्चीस, तो ये काम बनने वाला नहीं है। पच्चीस में से चार घटाएंगे तो इक्कीस बचेगा, इक्कीस तो लाना नहीं, इसको छोड़ो हटाओ। अब पच्चीस में चार जोड़ो तो उनतीस से आ जाएगा, तो काम नहीं बनेगा। एगो देखो, एगो ले लो इतना, एगो ले लो दो गुने पाँच और एगो आओ ले लो दो, दो गुने पाँच, समझ में आया। तो देखो क्या हो जाएगा, है ना, इसमें ये चाहोगे तो एगो एक भी ले लो, उतने आएगा गुना करने पर। तो एगो हो गया दो पचे दस और एगो आओ क्या हो गया दो पचे दस, तो एगो हो गया दस और एगो आओ दस। अब बोलो जरा ये बताओ कि ये दोनों को जोड़ेंगे तो माइनस बीस लाना है, माइनस तो माइनस में दोनों को ले लो, दोनों को माइनस, और एक्स वाला है तो एक्स एक्स दे दो, तब माइनस दस माइनस दस माइनस बीस एक्स हो जाएगा, और माइनस गुने माइनस प्लस हो जाएगा, दस ढाई दस ढाई सौ होगा, ठीक है, और एक्स एक्स तो एक्स स्क्वायर, तो गुना भी आ रहा है करने पर, तो यानी एक हो गया माइनस दस एक्स और एक हो गया माइनस दस। जरा ये बताओ दस का के पहाड़ा में सौ भी आता है, दस भी आता है, तो दस तो कॉमन आएगा, और एगो एक्स आ जाएगा। अब बोलो दस ढाई है सौ, एगो एक्स निकालिए, एगो एक्स तो बचा, और माइनस यहाँ से तो सब निकालिया तो क्या बचा वन। जरा बताओ ये दोनों में कुछ नहीं मिल रहा है तो क्या मिल रहा है वन, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस माइनस प्लस दस एक्स और माइनस वन बराबर जीरो। तो एगो हो गया दस एक्स माइनस वन बराबर, सॉरी अभी पहले रहने दो ऐसे, और एगो और क्या कॉमन आ गया दस एक्स माइनस वन बराबर में जी। अब बताओ इसको दस एक्स माइनस वन बराबर जीरो एगो ले लेते हैं, और एगो और क्या हो गया दस एक्स माइनस वन बराबर जीरो। तो बताओ दस एक्स बराबर क्या आएगा, माइनस वन था इधर आएगा तो प्लस वन। अब जरा बताओ एक्स बराबर क्या आएगा वन बटा में दस, यहाँ पर दस एक्स बराबर क्या आएगा प्लस वन, एक्स बराबर क्या आएगा वन बटा में दस। काम खत्म हो गया। मूल यहाँ पर क्या क्या निकल क्या गया है वन बटा में दस, वन बटा में दस। तो इस तरह से जो चैप पहला क्वेश्चन था वो पांचों बता दिए। अब अगला क्वेश्चन देखेंगे। चलो देखो क्वेश्चन नंबर टू, देखो क्वेश्चन नंबर टू क्या है, बोल रहा है उदाहरण एक में दी गई समस्याओं को हल करें। ठीक है, उदाहरण एक जब पेज निकाल ए, पेज निकालोगे, पेज संख्या सेवेंटी नाइन है, उसमें देखो यहाँ पर क्वेश्चन लिखा गया है उदाहरण एक। देखो इसमें दो क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन ये है जो पहला नंबर है और एक क्वेश्चन और है। ठीक है, तो सबसे पहले पहला नंबर देखो क्वेश्चन लिख दिए यहाँ पर, क्या बोल रहा है पहला नंबर, तो बोल रहा है जॉन और जयवंती दोनों के पास कुल मिलाकर कितने कंचे हैं, पैंतालीस कंचे हैं। बोल रहा है दो, दोनों यहाँ होगा क्वेश्चन में, यहाँ दोनों होगा, दो नहीं होगा, दोनों पांच पांच कंचे खो देते हैं और अब उनके पास कंचों की संख्या का गुणनफल 124 है। जब पांच पांच कंचे खो देते हैं दोनों, तो जब वो दोनों को गुना करते हैं तो गुणनफल क्या आता है, 124 आता है। ठीक है, अब देखो तो बोल रहा है हम जानना चाहेंगे कि आरंभ में उनके पास कंचे कितने थे। ठीक है, तो यानी आरंभ में कंचों की संख्या पूछा, आरंभ में कंचों की संख्या, नाम कितना है, एगो जॉन है और एगो जीवंती है। ठीक है, दोनों को पहले मान लेते हैं। सब, सबसे पहले क्या लिखेंगे, माना जॉन के पास कंचों की, कंचे होगा, कंचे की, इसके पास एक्स मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, एक्स। यहाँ कंचा निकालेंगे तो कंचे लिख देते हैं। ठीक है, एक्स कंचे, ये किसका मान लिए हैं, जॉन का। आरंभ में लिखा हुआ था तो यहाँ पर ऐसा भी लिख सकते हो, आरंभ में भी लिख सकते हो, माना कि आरंभ में, क्वेश्चन में बोल रहा है आरंभ में निकालने के लिए, तो आरंभ में ही मान लीजिए, आरंभ में जॉन के पास कंचों की संख्या एक्स। अब देखो एक और नाम है जिसका नाम क्या चाहिए, जीवंती, तो इनका इसका वाला में क्या लिखें, आरंभ में जीवंती के पास, बढ़िया से ध्यान देना है, के पास कंचे की संख्या बराबर। अब जरा ध्यान दो बढ़िया से, यहाँ पर हम लोग पढ़ रहे हैं द्विघात समीकरण ना, तो जब द्विघात समीकरण पढ़ रहे हैं तो यानी जो चर राशि मानेंगे वो एक को मानेंगे, या तो एक्स मानेंगे या तो वाई मानेंगे। लेकिन जब हम लोग दो चर वाले रैखिक समीकरण पढ़ते हैं तो उसमें दो दो को मानते हैं, मानते हैं कि नहीं। यहाँ पर हमें एक से ही काम चलाना है। ठीक है, जब पहला को एक्स माने तो, तो जरा बढ़िया से ध्यान दो। तो क्या बोल रहा है प्रश्न, बोल रहा है कि ये दोनों के पास कुल मिलाकर कितना कंचा है, 45। तो जरा तुम सोचो कि मान लेते हैं जॉन के पास और जयवंती के पास दोनों के मिला के बोरा 45 कंचा है, तो मान लो कि जॉन के पास में 20 गो था, जॉन के पास कितना है, 20 है। तो जरा ये बताओ ये दोनों को मिलाकर कितना था, जॉन और जीवंती, 45। तो अगर जॉन के हो गया 20 गो तो इसका क्या गो होगा जीवंती का, 25 गो होगा। अब ये 25 आया कैसे, तो देखो टोटल दिया हुआ था 45, आ, जॉन के पास में जान गए कि 20 गो है, तो 45 में से 20 घटाएं तो कितना आ गया, 25। समझ में आया कि नहीं आया? तो यानी जब हमें टोटल पता है, जैसे मान लो 2 मीटर है और दोनों मीटर के पास में मिला करके टोटल पैसा जो दिया गया है वो 50 रुपया है। कितना रुपया है, 50 रुपया है। तो एगो का मान लेते हैं पता है, एगो का मान लेते हैं कि एगो के पास में 20 रुपया है, तो दूसरे का के पास में कितना होगा, 30 रुपया हो गया। तो ये तो नॉर्मल क्वेश्चन है। तो जरा बताओ पहलौका के हम क्या माने हैं, एक्स माने हैं, तो दूसरा का क्या हो जाएगा, पैंतालीस माइनस एक्स, क्योंकि दोनों को मिला के ना पैंतालीस है, तो ए ए ओ को जब पता चलेगा तो उसमें से घटाएंगे ना, तो पैंतालीस माइनस एक्स कंचे। अब आगे क्या बोल रहा कि दोनों पाँच पाँच कंचे खो देते हैं, खोने का मतलब भुला देते हैं, तो दोनों पाँच पाँच कंचे समझते हो ना, कंचे का मतलब गोली जिसको बोलते हो गांव देहात में, तो दोनों पाँच पाँच कंचे खो देते हैं, तो क्या लिखेंगे अब, पाँच पाँच कंचे खो देने पर, पाँच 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 कंचे खो देने पर, तो जरा बताओ अगर पाँच पाँच कंचा खोएगा तो इसका मतलब माइनस हो जाएगा, और वो पाएगा तो प्लस हो जाएगा। जैसे मान लो किसी के पास में बीस को कंचा था तो पाँच को और खो दिया तो कितना बचा, पंद्रह बचा, तो पाँच को घटाएं तब ना आया, आया कि नहीं आया। तो यहाँ भी हम लोग अब क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो अब पहले सबसे पहले किसका लिखते हैं, जॉन के, जॉन के पास कंचे की संख्या बराबर। अब बोलो एक्स तो इसके पास पहले से था, अब पाँच को खो दिया तो यानी एक्स में से कितना घटा दोगे, पाँच, इतने कंचे बचेंगे। अब बोलो बचेगा कि नहीं। अब उसके बाद एगो और कौन है, जीवंती, तो जीवंती के पास कंचे की, अब बताओ इसके पास पहले से था कितना, पैंतालीस माइनस एक्स, अब पाँच को और खो दिया है ना, तो यानी इसको भी माइनस पाँच करो, तो बताओ संख्या से संख्या माइनस होता है, समझ में आ गया। तो पैंतालीस में से पाँच गया, चालीस माइनस एक्स कंचे। अब देखो लिखेंगे इसीलिए प्रश्न से, देखो प्रश्न क्या कह रहा है कि जब पाँच पाँच कंचा खो देता है तो कंचों के संख्या का गुणनफल कितना हो जाता है, एक सौ। तो जब पांच कंचा खोया तो इसके पास कितना था, एक्स माइनस फाइव, और इसके पास में कितना बचा, चालीस माइनस एक्स। तो ये दोनों का गुणनफल ना, तो यानी गुणनफल का मतलब गुना, गुना करेंगे तो कितना आएगा, एक सौ चौबीस। यही ना प्रश्न कह रहा है, समझ में आ गया। तो अब इसको सॉल्व करिए, सॉल्व करने के लिए जानवे करते हो, इससे इसमें होगा और इसी से, तो एक्स से गुना होगा चालीस में तो क्या हो जाएगा, अब plus minus minus x square, अब प्लस माइनस अब प्लस माइनस चालीस पचे दो सौ, और माइनस माइनस प्लस फाइव बराबर एक सौ चौबीस। अब जरा बताओ, ये माइनस एक्स स्क्वायर को पहले लिख देते हैं, ठीक है। अब बताओ चालीस एक्स आप प्लस में और पाँच एक्स कितना हो गया, पैंतालीस एक्स और माइनस दो सौ बराबर एक सौ चौबीस। देखो इधर जो जितना है ना सब सबको उधर लेके चले जाते हैं, तो सबको जब उधर लेके जाएंगे तो इधर क्या बचेगा, जीरो। अब बराबर देखो एक सौ चौबीस तो पहले से लिखल है, अब देखो इस सब के इधर ना लेके जाना है, तो बताओ माइनस एक्स स्क्वायर है तो इधर आएगा तो ये प्लस में पैंतालीस एक्स है, इधर आएगा तो ये पल माइनस में दो सौ, इधर आएगा तो प्लस में दो सौ। जरा बताओ ये एक्स स्क्वायर वाला को पहले लिख दो, अब माइनस पैंतालीस एक्स प्लस दो सौ और प्लस एक सौ चौबीस कितना हो जाएगा, तीन सौ। अब इसको पलट के लिख देते हैं, यानी एक्स स्क्वायर वाला को इधर वाला को इधर लिख देते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस पैंतालीस एक्स और प्लस तीन सौ बराबर में जीरो। अब देखो अब इसको और सॉल्व करते हैं। अब द्विघात समीकरण तो पढ़वे किए हो, हम एक एक के विधि अभी तक बताए हैं, जिसका नाम है कौन सा, गुणनखंड विधि। तो गुणनखंड विधि से भी इसको अगर सॉल्व करोगे तो आ जाएगा। जो लिखा हुआ है उसको लिख दो, एक्स स्क्वायर माइनस पैंतालीस एक्स प्लस तीन सौ चौबीस। यही लाइन को यहाँ पर लिखे हैं, समझ में आ गया, घबराना नहीं है। यहाँ पर जब लिख दिए हो समझ में आ गया, तो यहाँ पर लिखने की जरूरत नहीं है इसे। अब जरा देखो गुणनखंड विधि में क्या करते हैं, पहला और तीसरा जैसे पहले लिख दो, लिखते हैं कि नहीं लिखते हैं, और इसको कितना टर्म में तोड़ना है, दो टर्म। अब जरा ये दोनों को गुना करेंगे तो कितना आएगा, तीन सौ चौबीस। और तीन सौ चौबीस का फिर क्या निकालोगे, एलसीएम, तब ना दो टर्म बनाएंगे। तो जरा बताओ, दो का दो, दो छक बारह और दो दूनी चार आएगा। तीन से लगाएंगे सत्ताईस तिया इक्यासी और तीन नमा तीन तिया नौ। अब जरा बताओ इसको दो गो टर्म बनाना है, देखो तो क्या क्या बना सकते हो। और इधर करते हैं तो तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, नौ दुनिया अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस और नौ पैंतालीस, ठीक ठाक लग रहा न लग रहा। देखो एगो जैसे ये है ना, दो गुने दो गुने तीन गुने तीन गुने तीन गुने तीन, देखो एगो इतना तक ले लो पूरा, आ एगो ले लो ई टर्म। तो देखो दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस आ तीन तिया नौ, आ लाना पैंतालीस है, तो ये तो ठीक ठाक लग रहा है, दोनों को जोड़ेंगे तो पैंतालीस आ सकता है, समझ में आ गया। तो देखो लेकिन पैंतालीस जो लाना है वो माइनस में लाना है, क्या चीज़ में लाना है, माइनस में। तो दोनों को क्या चीज़ में ले लो, माइनस में। तो बोलो माइनस छत्तीस और माइनस नौ, माइनस पैंतालीस हो जाएगा। आ एक्स वाला में है तो एक्स एक्स लिख दो। तो यानी बताओ एगो क्या आ गया, और एगो नौ एक्स हो गया। अब इसको और इधर लिख दो थोड़ा सा। अब दो दो को टर्म बना के क्या कर लेंगे, कॉमन ले लेंगे। तो ये दोनों में जरा देखो तो क्या मिल रहा है, एक्स तो दोनों में है, तो इसमें एगो एक्स बचेगा, इसमें माइनस, अब माइनस ये देखो नौका के पहाड़ा में 324 आएगा ना, तो नौ जिसको पहाड़ा में जो आएगा तो उसको कॉमन ले सकते हो, तो नौ कॉमन ले लो, तो इसमें क्या बचेगा एक्स आई माइनस आई प्लस, तो माइनस हो जाएगा। अच्छा कितना आएगा, छत्तीस नमा हो जाएगा तीन सौ चौबीस। अब देखो एगो तो यही लिखाएगा ना, यानी एक्स माइनस छत्तीस, और एगो आओ क्या लिखाएगा, एक्स माइनस नौ बराबर जीरो। देखो अब दोनों को अलग अलग लिख दो, एक्स माइनस छत्तीस बराबर जीरो, और एगो और क्या हो जाएगा एक्स माइनस, तो एगो आ गया एक्स बराबर छत्तीस, और एगो और आ गया एक्स बराबर नौ। अब आंसर किससे आता है, अब जरा देखो तो अगर छत्तीस वाला लेंगे, अगर छत्तीस वाला लेंगे तो इसके जॉन के कंचे कितने हो जाएंगे, पूरा लिख दो। आरंभ में जॉन के पास, आरंभ में जॉन के पास कंचों की संख्या बराबर कितना हो जाएगा, छत्तीस। आरंभ में एगो जीवंती है, जीवंती के पास कंचों की संख्या। अब बताओ छत एक्स का मान छत्तीस है, नहीं पैंतालीस माइनस छत्तीस करना है ना, तो पैंतालीस और माइनस छत्तीस, एक्स ना है, पैंतालीस माइनस एक्स, तो एक्स का मान छत्तीस आया। अब घटाएंगे तो कितना बचेगा, नौ। एगो छत्तीस एगो आता और एगो का नौ आता होगा, ठीक है। चलो अब अगला प्रश्न देखेंगे। चलो देखो अब क्वेश्चन नंबर टू, देखो क्वेश्चन नंबर टू क्या है, बोला एक कुटीर उद्योग एक दिन में, एक दिन में कुछ खिलौने निर्मित करता है। निर्मित का मतलब होता है निर्माण करना, यानी बनाना। एगो कुटीर उद्योग है, कुटीर का मतलब समझते हो छोटा मोटा है कि नहीं, छोटा उद्योग है। बोला प्रत्येक खिलौनों का मूल्य रुपया में, रुपया में दिया हुआ पचास पचपन में से एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाने से प्राप्त संख्या के बराबर है। जरा बढ़िया से प्रश्न को पढ़ोगे यहाँ पर, ठीक है। तो सबसे पहले जो हमें ज्ञात करना वो आगे देखते हैं, फिर बढ़िया से और बताएंगे। देखो बोला किसी एक दिन कुल निर्माण लागत दिया हुआ है कितना, सात सौ पचास रुपया, लेकिन उस दिन का नाम नहीं बताया गया कि किस दिन, मान लेते हैं सोमवार या मंगलवार, ऐसा कुछ चर्चा किया गया है नहीं। अगर मान लेते हैं यहाँ चर्चा किया गया रहता कि मान लिया जाए कि किसी दिन सोमवार को निर्माण किए गए लागत, कुल लागत कितना है, सात सौ पचास रुपया। तो सोमवार को मान करके बनाते हैं, लेकिन नाम तो दिया हुआ नहीं है दिन का, तो हम लोग जो दिन है उसको लिख देंगे वहाँ पर क्या चाहिए, माना कि उस दिन, उस दिन माने यानी जो दिन हो सकता है, समझ में आ गया। अगर दिन की चर्चा किया रहता तब लिखते हैं। फिर क्या बोला कि हम दिन निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या ज्ञात करना चाहेंगे। दिन तो बताया नहीं गया तो हम लोग कौची मान के बनाएंगे, उस दिन। क्या चीज़ लिखेंगे, माना कि, क्या चीज़ ज्ञात करना बताओ, माना कि उस दिन, उस दिन का मतलब दिन नहीं पता है। अगर यहाँ पर लिखा रहता दिन तो हम लोग डायरेक्ट लिखते हैं सोमवार, लिखते कि नहीं लिखते हैं, या मंगलवार रहता तो मंगलवार, लेकिन नहीं दिया गया तो आप क्या चीज़ मानकर बनाइएगा, मान लिया कि उस दिन, यानी उस दिन मतलब जिस दिन का बात हो रहा है उस दिन की बात कर रहे हैं, तो उस दिन मान लिया जाए कौची निकालना है, निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या, तो लिखें मान माना कि उस दिन निर्माण, उस दिन निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या। बोलो जो चीज़ ज्ञात करना था उसको मान लिए कि नहीं मान लिए हैं, यही चीज़ हमें ज्ञात करना है, करना है कि नहीं करना। अब जरा बढ़िया से ध्यान दो, तो अब क्वेश्चन को जरा देखो, तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, जरा यहाँ पर देखो, बोल रहा है प्रत्येक खिलौनों का मूल्य, मतलब अगर खिलौना का मूल्य निकालना चाहते हैं, प्रत्येक का मतलब क्या होता है एक, तो लिखेंगे प्रत्येक खिलौनों, खिलौने का मूल्य बराबर। देखो प्रत्येक खिलौने का मूल्य कैसे निकालोगे, देखो जरा बढ़िया से प्रश्न में क्या बोल रहा है, बोल रहा है प्रत्येक खिलौनों का खिलौने का मूल्य रुपया में दिया गया है, तो रुपया यानी क्या रुपया है, पचपन रुपया। पचपन रुपया में से एक दिन में निर्माण किए खिलौनों की संख्या को घटाने से प्राप्त होता है, कितना में से, पचपन में से। जरा खुद सोचो, पचपन में से बोल रहा एक दिन में निर्माण किए गए, तो एक दिन में तुम निर्माण कितना खिलौना कर रहे हो, एक, ठीक है। अब पचपन में से घटाने से ना प्राप्त हो रहा है प्रत्येक दिन का, तो यानी पचपन में से कितना घटाएंगे, एक्स, एक्स। बोलो यही प्रश्न कह रहा है, ये क्या चीज है, रुपया, रुपया में दिया, रुपया में मान लेंगे मूल्य, ठीक है। जरा बढ़िया से ध्यान देना, फिर से बोल क्या रहा है यहां से, बोल रहा है प्रत्येक खिलौनों का मूल्य, प्रत्येक मतलब एक एक, या नहीं समझ रहे तो प्रत्येक का प्रत्येक ले, प्रत्येक खिलौने का मूल्य बोलो रुपया में दिया गया तो रुपये में मानेंगे, ठीक है। बोल रहा है एक दिन पचपन में से एक दिन में निर्माण, तो एक दिन में निर्माण कितना खिलौना किए हैं, एक में, पचपन में से निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाने, यानी पचपन में से घटाने पर आ रहा। तो बोलो ये चीज समझ में आ गया कि नहीं, उसके बराबर है। तो बोलो यहाँ तक तो प्रश्न समझ में आ गया। बोलो या तुम लोग प्रश्न देख रहे हो तो यहाँ से लेकर हम लोग यहाँ तक के काम कर लिए, कर लिए हो कि नहीं कर लिए हो?
ठीक है। अब एक कुटीर उद्योग उसमें कुछ खिलौने का निर्मित होता है, बोलो ये भी तो काम कर ये लिए हैं, यानी यहाँ से यहाँ तक अब काम हो गया। अब थोड़ा सा ये बचा हुआ है, इसको हम लोग ज्ञात करेंगे, ठीक है। जरा देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है, बोल रहा है किसी एक दिन कुल निर्माण लागत में 750 रुपया है। जरा अगर बढ़िया से देखो तो मान लिया जाए कि कोई खिलौना, कोई खिलौना है जो मान लेते हैं दो गो बना, एक दिन कंपनी है जो उसको के गो बनाया, दो गो। अगर एगो खिलौना का दाम है मान लेते हैं पाँच रुपया, एगो का दाम है पाँच रुपया, तो जरा बताओ कि दो गो का कितना निकल के आएगा, दस रुपया। तो दो गुने पाँच कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, यानी गुना कर रहे हो। यानी अगर सोचा जाए तो क्या हो रहा है यहाँ पर, एक दिन में खिलौनों के निर्माण की संख्या, तो एक दिन में कितना निर्माण किया, दो गो। अब प्रत्येक वाला से गुना कर दो, प्रत्येक वाला से गुना कर दो तो कौची आ जाएगा, कुल लागत, कुल ना आ जाएगा। खुद सोचो, मान लेते हैं एगो जो कंपनी है, मान लो कलम की कंपनी है, ठीक है। अब एक कलम बनाने में उसको दो रुपया लगता है, एक कलम, तो एक का मतलब वही ना हुआ प्रत्येक, प्रत्येक, ठीक है। तो प्रत्येक मतलब एकक, तो एगो का कितना रुपया लग रहा है यहाँ पर, पचपन माइनस एक सौ रुपया, ठीक है। जब एक समान है तो एक, पहले एक नॉर्मल एग्जाम्पल लेके समझना है, समझ में आएगा तब बनेगा आसानी से। अब जरा देखो, ए ओ का लग रहा है दो रुपया, ए ओ का लग रहा है दो रुपया, और कंपनी है जो एक दिन बनाया छः कलम, कितना कलम बनाया है, एक दिन में छः कलम बनाया है, और एक कलम का कितना लग रहा है, दो रुपया। तो जरा तुम खुद सोच के बताओ कि छः छः गो कलम बना है, तो उस दिन यानी जिस दिन बना वही दिन कुल लागत कितना लगा होगा। ये तो कुल लागत नहीं ना है, दो रुपया कुल लागत है, एगो का लागत है, एगो का है कि नहीं, एगो में लग रहा है दो रुपया, लेकिन उस दिन बोल रहा है कि छः को, छः को बना दिए कलम, तो यानी उस दिन का कुल लागत पूछेगा तो आप क्या करिएगा बताइए, तो छः गुने आ एगो वाला से गुना कर दोगे तो यानी कितना हो जाएगा, बारह, बारह रुपया लगेगा। तो बोलो क्या यहाँ भी वही चीज होगा कि नहीं। अगर हम कुल लागत निकालना चाहते हैं, अगर हम है ना कुल लागत निकालना चाहते हैं तो बोलो वही चीज होगा, होगा कि नहीं होगा। तो क्या लिखोगे कि खिलौने, खिलौने या उस दिन निर्माण खिलौनों में कुल लागत लगे, कुल लागत, यानी यह भी लिख सकते हो उस दिन, उस दिन खिलौनों, खिलौने के निर्माण में लगे कुल लागत, कुल लागत। अब बताओ एक दिन का कितना ए, ए, ए वो जो कंपनी है उस दिन कितना खिलौना बनाया है, एक्स खिलौना बनाया है कि नहीं। आ एगो का कितना मूल्य है, पैंतालीस माइनस एक्स, तो इस पचपन माइनस एक्स, तो बोलो पचपन माइनस एक्स से गुना हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। अभी हम समझाएं तो गुना कर दो, बोलो इतने रुपया कुल लगा, लगेगा, इतने रुपया ना लगेगा। लेकिन जरा प्रश्न को पढ़ो तो प्रश्न क्या कह रहा है, हम लोग तो जान रहे हैं कि इतना लग, इतना रुपया लगेगा, लेकिन प्रश्न क्या कह रहा है, बोल रहा है कि उस दिन यानी किसी एक दिन कुल निर्माण लागत कितना रुपया लग रहा है, 750। क्वेश्चन कुछ और कह रहा है, ठीक है, तो क्वेश्चन जो कह रहा है अब उसके अनुसार चलेंगे। तो अब लिखेंगे क्या चीज, इसीलिए प्रश्न से। तो प्रश्न जरा क्या कह रहा है देखिए, तो कुल लागत तो हम लोग निकाल लिए कि कितना रुपया आएगा, पाँच एक्स माइनस एक्स इंटू पचपन माइनस एक्स, लेकिन वो इतना के बराबर क्या रुपया बता रहा है, 750। यही ना कह रहा कि कुल्ले के बराबर क्या रुपया लग रहा है, 700, यानी यह भी तो कुले लागत आया रहा है और ये भी कौची है कुल लागत, तो कुल लागत और इधर भी कुल लागत, तो बीच में हम लोग बराबर का चिन्ह नहीं दे सकते हैं, दे सकते हैं क्योंकि दोनों तो कुले लागत बता रहा है, ये भी तो हम कुले लागत निकाले हैं कि नहीं, और यहाँ भी कुल लागत दे दिया, बोलो देखो कुल निर्माण लागत, समझ में आ गया, तो 750, तो ये दोनों आपस में बराबर है। अब कुछ नहीं करना, बस इसको सॉल्व करिए, आपका काम हो जाएगा। यानी कितना हो जाएगा, पचपन एक्स माइनस एक्स स्क्वायर सात सौ पचास। ये सभी को हम उधर लेके चले जाते हैं तो इधर जीरो बच जाएगा, 750 तो पहले से, ये बताओ ये प्लस में इधर आएगा तो और प्लस में एक्स स्क्वायर। अब कुछ नहीं करते हैं, सबको कहाँ ले आते हैं इधर, तो एक्स स्क्वायर माइनस पचपन एक्स प्लस में सात सौ पचास बराबर क्या बचा, जीरो। अब बोलो इसको कौन सा विधि से बना देते हैं, गुणनखंड विधि से। अभी गुणनखंड ही पढ़ें, आगे जब चलेंगे तो अभी और भी विधि बताएंगे, दो विधि बताएंगे कि नहीं, लेकिन अभी जो विधि पढ़ें उसी से बनाओ। तो 750 का क्या निकालते हैं हम लोग, एलसीएम, और जो पहला पद और तीसरा पद उसको तो वैसे ही सेम लिख देते हैं, बराबर जीरो है बराबर जीरो। अब बोलो 750 का पहले क्या निकाल लो, एलसीएम निकालोगे, बोलो दो से लगेगा, दो तिया छः और फिर दो सत्ते चौदह, दो पचे दस, तीन से लगेगा लग जाएगा, तीन तीन का तीन, तीन दूनी छः, तीन पचे पंद्रह, अभी हो गया दो तीन तीन, तीन पाँच तीन आठ, अब दो से नहीं लगेगा, तीन से नहीं लगेगा, पाँच से लगा पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, फिर हो जाएगा पचे पच्चीस। इसको लिखोगे दो गुने तीन गुने पाँच गुने पाँच गुने पाँच। अब इसको दो टर्म में करना है, जोड़ने या घटाने पर कितना लाना है, माइनस पचपन, और गुना करने पर माइनस सात सौ पचास। तो जरा देखो कैसा हो सकता है, माइनस पचपन लाना, सॉरी यहाँ प्लस में सात सौ पचास है, प्लस है ना, प्लस लिखाएगा। जरा देखो तो दो तिया छः और छः पचे तीस, तो इतना को अगर करते हैं तो तीस हो जाता है। अब पचे पच्चीस, तीस और पच्चीस को अगर जोड़ेंगे तो पचपन आ सकता है, आ सकता है कि नहीं, तो यानी तीस और पच्चीस बढ़िया लग रहा है जोड़ी, अब देखो माइनस में पचपन लाना है तो दोनों को कौची लेना पड़ेगा माइनस में, तब ना जुटेगा तो माइनस में आएगा। आ एक्स में माने हैं तो यहाँ भी क्या लिख देते हैं एक्स एक्स। तो चलो बताओ, है ना, यहाँ पर हम लोग क्या लिख देंगे माइनस में तीस एक्स और माइनस में पच्चीस एक्स। अब जो कॉमन आएगा दो दो में करके निकालेंगे, तो बताओ ये दोनों में क्या कॉमन है एक्स, तो इसमें क्या बचेगा एक्स और माइनस तीस, माइनस पच्चीस के पहाड़ा में सात सौ पचास आएगा, तो पच्चीस तो कॉमन आइए जाएगा, आ इसमें एक्स आई माइनस और प्लस माइनस हो जाएगा, अब पच्चीस गुने तीस करोगे तो सात सौ पचास आएगा, आएगा ना। तो एगो तो हो गया एक्स माइनस तीस, एगो हो गया एक्स माइनस पच्चीस बराबर जीरो। एक बार जो है एक्स माइनस तीस बराबर जीरो लिखेंगे और एक बार क्या लिखोगे एक्स माइनस पच्चीस बराबर जीरो। यहाँ पर एक्स बराबर क्या आ जाएगा तीस, यहाँ एक्स बराबर क्या आ गया पच्चीस। अगर पहला वाला को हम लोग रख के बनाते हैं तो यानी बताओ निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या क्या आ जाएगा, निर्माण किए गए खिलौनों खिलौने की संख्या बराबर तीस, यही होगा आंसर। समझ, एगो और क्या आएगा पच्चीस, तो वो भी लिख सकते हो कि उस दिन निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या, यानी दो दो का आएगा, एगो तीस और एगो पच्चीस, दोनों आता है, समझ में कोई दिक्कत नहीं, उसको भी लिख दो, निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या बराबर, एगो दूसरा आएगा पच्चीस, ये दोनों आएगा, समझ में आ गया। चलो इसमें इतना ही क्वेश्चन है, सिर्फ यही पूछा था कि निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या, देखो तो यही ना क्वेश्चन पूछ रहा था, ये वो उसका मूल्य नहीं पूछा है, प्रत्येक का मूल्य पूछा है नहीं पूछा, तो जितना क्वेश्चन था उतना हम लोग आंसर दे दिए हैं, समझ में आ गया। अब अगला प्रश्न देखेंगे। चलो देखो क्वेश्चन नंबर थ्री, बोला ऐसी दो संख्याएं ज्ञात कीजिए जिनका योग सत्ताईस और गुणनफल एक सौ बिरासी। ठीक है, जरा देखो तो दो संख्या ज्ञात करना है ना, तो सबसे पहले जो ज्ञात करना है उसको लिखो, तो क्या लिखेंगे, माना कि पहली संख्या बराबर क्या मान लेते हैं एक्स। जरा पहली संख्या को एक्स माने हैं तो तुम लोग जरा बताओ तो कि क्या बोल रहा है कि जिनका योग सत्ताईस हो। ठीक है, योग का मतलब जोड़, दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा सत्ताईस आएगा। तो जरा बताओ कि एगो को एक्स माने हैं तो दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा संख्या क्या होगा, दूसरा संख्या सत्ताईस माइनस एक्स होगा। जरा देखो कैसे नहीं आ रहा समझ में, तो यहाँ पर देखो, देखो दो गो को संख्या को जोड़ने पर सत्ताईस आ रहा है, दो को जोड़ने पर सत्ताईस आ रहा है, दो को जोड़ने पर सत्ताईस आ रहा है। अगर तुम सोचो कि एगो संख्या मान लेते हैं दे दिया है बीस, एगो संख्या दे दिया है बीस, तो दूसरा का संख्या क्या होगा, क्योंकि देखो अगर मान लेते हैं एगो संख्या दिया है बीस, तो दूसरा संख्या पूछ रहा है। अब जरा तुम खुद सोचो कि दोनों को जोड़ देंगे तो कितना आएगा, सत्ताईस आएगा। दोनों को जोड़ देंगे तो सत्ताईस, तो एगो दे दिया है बीस, समझ में आ गया, तो एगो और कितना बचा होगा, एगो सात और बचा होगा, तो दूसरा संख्या क्या आ जाएगा, सात आ जाएगा। लेकिन यह सात आया कैसे, तो सत्ताईस में से बीस को घटाए हैं। जरा देखो तो बढ़िया से, सत्ताईस में से बीस को घटाए हैं तो क्या बचा है, सात। यानी जब टोटल दिया रहे और एगो दिया रहे तो दूसरा का तो निकल ही जाएगा। खुद सोचो कि मान लेते हैं दो व्यक्ति है और दोनों व्यक्तियों के पास में कुल मिलाकर पचास रुपया है, और पहला व्यक्ति के पास में तीस रुपया है तो दूसरा के पास में कितना होगा, बीस रुपया होगा। ये तो सोचने वाली बात है। तो बताओ जरा, यही ना बोल रहा है यहाँ पर, योग का मतलब यहाँ पर जोड़ दिया हुआ है, तो दोनों को जोड़ने पर कितना आ रहा है, सत्ताईस, तो दोनों को मिलाने पर ना सत्ताईस आया है, जबकि एगो का कितना बोल रहे हैं, एगो का एक्स है। तो बताओ दूसरा जो आ रहा है यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या आ रहा है, पचास में से तीस घटा रहे हो, यानी कुल में से कितना घटा रहे हो, पहला वाला को, ठीक है, तो दूसरा संख्या निकल जा रहा है। तो बताओ तुम दूसरी संख्या क्या लिख सकते हो, कुल कितना दिया गया, कुल सत्ताईस, जोड़ने पर सत्ताईस आ रहा ना, आ इसको पहला वाला को घटाओगे तो सत्ताईस माइनस एक्स। बोलो अब आओ देखो और क्या करा, दोनों का और गुणनफल कितना है, एक सौ बस, तो लिख दो इसीलिए प्रश्न से, ये दोनों को गुना करेंगे तो कितना आएगा, एक सौ बिरासी, यही ना बोला प्रश्न।
सत्ताईस माइनस एक सौ
जरा बताओ गुना करेंगे तो सत्ताईस एक्स होगा, माइनस एक्स स्क्वायर होगा,
बराबर एक सौ बयासी।
बराबर में एक सौ बिरासी। अब देखो माइनस इसको सब के उधर लेके जाओ तो प्लस में हो जाएगा, तो इधर जीरो बचेगा, एक सौ बिरासी पहले से इधर है तो इसको रहने दो, ये प्लस में था इधर आएगा तो, और ये माइनस में था तो प्लस में।
सत्ताईस
अब सबको इधर ला के लिख दो, तो एक्स स्क्वायर हो गया माइनस सत्ताईस एक्स अब प्लस एक सौ बिरासी। अब इसको कुछ नहीं करना है, बस सॉल्व कर देना है। तो ये तो जैसे है पहला और तीसरा उसी लिखाएगा कि नहीं। अब इसको तोड़ोगे तो एक सौ बिरासी का क्या निकालो, एलसीएम, दो से लगेगा दो नंबर अठारह, दो छक नहीं दो का दो। अब बताओ ये लगेगा एक के बाद अब सात से लगता है ना, सात से लगेगा तेरह सते इक्यानवे, तो दो गुने सात गुने तेरह आ रहा, दो टर्म में तो ना सत्ताईस लाना है, हाँ तो आ जाएगा। देखो सात दूनी आए वो तेरह रहे दो, तो दो, ये दोनों को जरा जोड़ो तो, तो नहीं आएगा सत्ताईस। लेकिन जरा बताओ कि हमें माइनस सत्ताईस लाना है ना, तो दोनों को क्या चीज़ में लेना पड़ेगा, माइनस, आ एक्स में माने है तो दोनों में एक्स एक्स लिख दो, तो यानी एगो हो गया माइनस चौदह एक्स आ एगो हो गया माइनस तेरह एक्स।
अब जरा देखो तो ये दोनों में क्या कॉमन है, एक्स, तो इसमें क्या बचेगा, एक्स माइनस आई, इसमें देखो तो तेरह के टेबल में दोनों आएगा कि नहीं आएगा, तो ये तेरह आई हो जाएगा एक्स, और ये माइनस ना हो जाएगा क्योंकि माइनस और प्लस माइनस, और ये क्या हो जाएगा चौदह, तो एगो तो हो गया एक्स माइनस चौदह होगा कि नहीं, आ एगो ये दोनों का कॉमन तो एक्स और माइनस
तेरह।
बराबर जीरो, तो एक्स एक बार एक्स माइनस चौदह बराबर जीरो कर दो और एक बार एक्स माइनस
तेरह बराबर
तेरह बराबर, तो एक बार एक्स का मान चौदह आ गया और एक्स का मान तेरह, तो पहली संख्या देखो, पहली संख्या चौदह आ गया, आया कि नहीं, तो दूसरी संख्या क्या हो जाएगा, दूसरी संख्या सत्ताईस माइनस एक्स, यानी एक्स का वैल्यू कितना चौदह, तो तेरह आएगा, तो देखो एगो चौदह और एगो तेरह आता होगा आंसर, ठीक है।
तेरह।
चलो अब देखेंगे अगला नंबर प्रश्न। देखो क्या बोल रहा है, बोला दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ। देखो दो गो क्रमागत बोल रहा है, धनात्मक बोल रहा है, कैसा पूर्णांक बोल रहा है, धनात्मक, तो धनात्मक यानी प्लस में मानना होगा, तो लिखेंगे क्या चीज, माना कि पहली, पहली क्रमागत धनात्मक, पहली क्रमागत धनात्मक पूर्णांक बराबर एक्स। देखो पहला को अगर एक्स माने हैं, क्रमागत का मतलब होता है क्या, क्रम के अनुसार, है ना, क्रमानुसार, समझ में आया, क्रम के अनुसार बना। क्रमागत का मतलब हुआ, या तो फिर ऐसे भी कर सकते हो कि जैसे मतलब एक के बाद तुरंत दो आना चाहिए, एक के बाद तुरंत दो, जैसे तुरंत बाद वाला लिखना संख्या, जैसे मान लेते हैं हम देखो लिखें एक और एक के बाद क्या आता है दो, तो ये क्रमागत है। अगर हम लिखें तीन तो ये सब क्रमागत जा रहा है, जा रहा है कि नहीं जा रहा है, तो ये सब क्रमागत जा रहा है। लेकिन जैसे हम लिखते हैं एक और उसके बाद लिख देते हैं पाँच, तो इसको कौन बोलेगा क्रमागत, क्रमागत बोलोगे। अब क्रमागत का मतलब समझ में आ गया, क्रमागत का मतलब होता है उसके बाद वाला तुरंत संख्या। तो जब भी देखो, अच्छा जरा बताओ कि मान लेते हैं पहला क्रमागत एक, तो दूसरा क्या आएगा दो, तो ये जो दो आ रहा है, एक में क्या चीज करने से दो आया है, एक जोड़ने से आया है।
जोड़ने
यानी कभी भी तुमको जब क्रमागत निकालना है ना, तो एक जब संख्या दिया हुआ है तो उसमें कितना जोड़ दो, एक जोड़ दो। खुद सोचो, मान लेते हैं पहला पाँच है, तो पाँच के बाद तुरंत वाला लिखोगे, तो पाँच के बाद तुरंत क्या आएगा छः, तब नहीं दोनों क्रमागत है आपस में कि पाँच के बाद तुरंत बाद वाला आ रहा है संख्या यानी छः, तो ये क्रमागत है, तो पाँच में कितना जोड़े हैं कि छः आया है एक, तो पाँच प्लस एक क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना, तो यही काम ना कर रहे हैं, समझ में आ गया। तो यानी दूसरा जब पूछेगा आपसे, जब दूसरा पूछेगा तो आप बताइए तो क्या लिखेगा, यानी दूसरी, दूसरी
धनात्मक।
क्रमागत धनात्मक पूर्णांक। दूसरा क्या हो जाएगा बताओ तो, एक्स पहले से ना है तो बाद वाला निकालने के लिए कितना जोड़ते हैं, वन जोड़ते हैं, तो एक्स प्लस वन हो जाएगा कि नहीं बताओ, इसमें कुछ प्रॉब्लम है? एक्स प्लस वन क्यों लिखे, क्योंकि क्रमागत बोल रहा है, क्या चीज बोल रहा है, कर्मा। धनात्मक का मतलब होता है प्लस में, यही ना होता है, और क्रमागत का मतलब होता है तुरंत बाद वाला आना चाहिए, तुरंत बाद। जैसे हम लोग लिखते हैं सात, तो सात के बाद तुरंत क्या आएगा, आठ, तो ये सात आठ क्रमागत में है, क्रमागत में है कि नहीं है, तो यानी सात में क्या किए कि आठ आ गया, तो एक जोड़े। कभी भी आपको याद रखना है, क्रमागत निकालना है ना तो उसमें कितना जोड़ना पड़ेगा, एक, एक ही ना जोड़ोगे तो तुरंत बाद वाला आएगा। अगर इसमें हम मान लेते हैं पाँच जोड़ देंगे तो बताओ तो क्या आ जाएगा ये बारह, तो बताओ सात के बाद बारह आता है, सात के बाद बारह आता है, नहीं आता, तो ये क्रमागत होगा, नहीं होगा। अब समझ में आ गया क्रमागत। चलो तो अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्या बोल रहा है, इसीलिए लिखते हैं अब प्रश्न से, इसीलिए जरा देखिए तो प्रश्न क्या बोल रहा है कि दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग, वर्ग का मतलब क्या होता है, स्क्वायर करना। जैसे देखो ए एगो तो एक्स है और एगो और क्या है, एक्स प्लस वन, दो गो धनात्मक पूर्णांक है कि नहीं क्रमागत। अभी दोनों के वर्गों, वर्गों मतलब दोनों का पहले वर्ग कर दो, तो वर्ग कर दिए हो, और योग के मतलब जोड़, उसके बाद दोनों को जोड़ दो तो बराबर में कितना आ जाता है, तीन सौ पैंसठ। यही ना बोल रहा है प्रश्न। बस अब इसको सॉल्व करिए, हो गया। तो ये एक्स स्क्वायर आएगा। देखो तो ये ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर टूटेगा तो क्या होता है formula, A square plus plus B square, तो बी माने है वन को, देखो इसको ए मानना है और इसको बी, और प्लस में टू ए बी, तो टू का टू और गुने ए का बोलो क्या माने हैं एक्स, और गुने बी का वन, यही नहीं होता फॉर्मूला, और बराबर में तीन सौ पैंसठ, इसको ऐसे लिख दो।
A square B
समझ में आ रहा है? अब जरा देखो क्या होगा, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर, कितना एक्स स्क्वायर, अब ये देखो क्या हो जाएगा, ये प्लस के वन होगा और प्लस में टू एक्स हो जाएगा, हो जाएगा ना, अब बराबर में तीन सौ पैंसठ। अब टू एक्स स्क्वायर और ये प्लस में टू एक्स, प्लस में और प्लस में एक, ये प्लस में इधर आएगा तो बराबर में जीरो। देखो two x square plus two x और माइनस कितना बचेगा, तीन सौ चौंसठ बचेगा कि नहीं बचेगा, क्योंकि एक प्लस में है ना, तीन सौ चौंसठ बराबर में जी।
तीन सौ चौंसठ हो
जरा बताओ तो ये दोनों में एक दो कॉमन आ सकता है, सॉरी तीनों में, तीनों में दो कॉमन आ सकता है कि नहीं, तो आ जाएगा तो ऐसे डाटा छोटा हो जाएगा, ऐसा ना भी कॉमन निकालो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कॉमन है तो कॉमन निकाल लो, तो दो कॉमन निकालो तो इसमें से दो निकल गया तो बताओ तो क्या बचा, आप प्लस इसमें से भी निकल गया क्या बचेगा, आ इसको जरा दो से भागा ना करेंगे, कॉमन का मतलब दो से भागा करेंगे तो क्या आएगा, दो का दो, दो अठी सोलह, दो दूनी चार। अब ये दो इधर गुना में उधर जाएगा तो तो एक्स स्क्वायर प्लस एक्स और माइनस एक सौ बराबर में जीरो।
बेरासी।
तो बताओ ये तो गुना में इधर आएगा तो भागा में, तो भागा दूसरे करोगे तो जीरो ही आएगा, ठीक है।
हाँ।
अब जरा इसको बना सॉल्व करो गुणनखंड विधि से। पहला तीसरा लिख दिया, दूसरा को टर्म में जो तोड़ना है ना, तो एक सौ बिरासी का क्या निकालोगे,
एल सी एम।
दो से लगेगा, दो नमा अठारह, फिर दो से सात से लगेगा, तो दो गुने सात गुने तेरह।
तेरह।
देखो एगो दो सते चौदह हो गया और एगो तेरह, जोड़ने या घटाने पर एक लाना है क्योंकि एक्स लिखा हुआ है ना, तो वन एक्स लाना है।
तेरह।
तो जरा बताओ वन एक्स प्लस में लाना है या माइनस में?
माइनस।
प्लस में लाना है, तो प्लस में लाना है तो बड़ा वाला को कौची में मान लो प्लस, और छोटा वाला को माइनस, और एक्स में माने है तो एक्स एक्स लिख दो दोनों में।
माइनस।
तो यानी एगो क्या आ गया माइनस, सॉरी प्लस में चौदह एक्स और माइनस में,
तेरह
ये दोनों में क्या कॉमन है एक्स, तो बताओ तो इसमें एक्स प्लस चौदह बचेगा और माइनस इसमें क्या कॉमन है तेरह, तो इसमें क्या बचेगा एक्स प्लस चौदह बचेगा कि नहीं? तो एगो तो हो गया एक्स प्लस चौदह, और एगो और क्या हो जाएगा एक्स माइनस बराबर में जीरो।
माइनस तेरह।
अब जरा बताओ इसको अलग अलग लिखेंगे तो यानी एक्स प्लस चौदह बराबर जीरो, और एगो और क्या हो गया एक्स माइनस,
माइनस तेरह बराबर ज़ीरो।
तो एक्स बराबर माइनस चौदह आएगा और एक्स बराबर तेरह। अब जरा ये बताओ एगो आ रहा है एक्स का मान माइनस चौदह और एगो आ रहा है तेरह, तो ये तो ऋणात्मक हो गया है, तो ऋणात्मक वाला तो लेना नहीं है, यानी माइनस चौदह वाला से काम बनने वाला नहीं है, तो यानी धनात्मक वाला लेंगे। तो बताओ पहली क्रमागत, पहली क्रमागत धनात्मक पूर्णांक
बराबर
बराबर क्या हो गया तेरह, और दूसरी क्या हो जाएगा
दूसरी पूर्णांक धनात्मक पूर्णांक।
तेरह प्लस एक होगा कि नहीं होगा, क्योंकि एक्स प्लस वन है तो ये हो जाएगा चौदह, तो तेरह के बाद तुरंत चौदह आता है, आता है कि नहीं आता है?
चौदह।
आता है, ठीक है। तो ये होगा आपका सही आंसर। अब बोलो समझ में आ गया? अब अगला प्रश्न देखेंगे। चलो देखो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, बोला एक समकोण त्रिभुज की ऊंचाई इसके आधार से सात सेंटीमीटर कम है, ठीक है। अब उसके बाद देखो प्रश्न क्या, बोला यदि कर्ण तेरह सेंटीमीटर का हो तो अन्य दो भुजाएं ज्ञात करें। अब तुम लोग याद रखो कोई भी त्रिभुज रहे तो उसमें टोटल कितना भुजा होता है, तीन गो, लेकिन एक भुजा तो दे दिया है। अब त्रिभुज का भी चर्चा कर दिया है कि यहाँ पर समकोण त्रिभुज ही लेना है। कौन सा त्रिभुज लेना? देखो जरा बढ़िया से समझो, मान लो कि ये समकोण त्रिभुज है, मानोगे कोई चीज है ही, ठीक है, इसका नाम दे देते हैं, मान लेते हैं ए बी सी।
अब बताओ जो समकोण यानी 90 के सामने वाले भुजा को क्या कहते हैं? कर्ण। या सबसे बड़ी भुजा को क्या कहते हैं? तो जरा बताओ तो ये तीनों में कौन भुजा बड़ा दिख रहा है?
ए सी
ठीक है, समकोण का मतलब एक कोण 90 डिग्री का होना चाहिए, इसी को नहीं कहते समकोण त्रिभुज। तो कर्ण यहाँ पर बोल दिया, ये तो कर्ण एकदम फिक्स है, कितना है,
तेरह सेंटीमीटर।
लेकिन ये दोनों भुजाएं प्राप्त नहीं, और यही दोनों भुजा को ज्ञात करना है, यही दोनों भुजा को ज्ञात करना। अब जरा बताओ तो क्वेश्चन को देखिए, तो बोला एक समकोण त्रिभुज की ऊंचाई, ऊंचाई यानी ये वाला हो जाएगा, और ये नीचे वाला क्या कहलाएगा? आधार। ऊंचाई आधार से सात सेंटीमीटर कम है, तो बताओ कि कौन है जो हिल डोल नहीं रहा है? तो आधार यहाँ पर हिल डोल नहीं रहा, क्योंकि ऊंचाई ना बढ़ रहा है या घट रहा है, तो जो नहीं हिलता डोलता है, जो नहीं बढ़ता घटता है, उसको सबसे पहले क्या करते हैं? मान लेते हैं। तो यानी कौची लिखेंगे? माना कि समकोण त्रिभुज का, समकोण त्रिभुज का या कि आधार बराबर, क्योंकि आधार तो हिल डोल नहीं रहा, तो आधार बराबर एक्स और सेंटीमीटर में दिया हुआ था, कौची मान लो एक्स सेंटीमीटर। उसके बाद बोलो समकोण त्रिभुज की ऊंचाई। अब जरा बताओ क्या बोला कि आधार से सात सेंटीमीटर कम है, तो आधार जब एक्स है तो सात सेंटीमीटर कम है तो प्लस हो जाएगा कि माइनस? तो एक्स में से कितना घट जाएगा? सात।
सेंटीमीटर।
अब जरा पाइथागोरस पर में तुम लोग पढ़े होगे, अब बताओ समकोण त्रिभुज का कर्ण तो देले है, देले है कि नहीं देले है? तेरह सेंटीमीटर। तो ये भी लिख दो, ये भी लिख दिया, तो दिया हुआ है, देखो वहां पर साफ साफ लिखा है यदि कर्ण तेरह सेंटीमीटर का हो तो बताओ समकोण त्रिभुज जो पाइथागोरस पर में है क्या है, तो लिखेंगे इसीलिए पाइथागोरस प्रमेय, पाइथा ऐसे जब तक जब जब देखते होगे समकोण त्रिभुज आता है तो पाइथागोरस प्रमेय अबे करता, आता है कि नहीं आता? तो ज़्यादातर इसमें पाइथागोरस प्रमेय याद रखना समकोण त्रिभुज में, जब भी क्वेश्चन आए तो इसमें पाइथागोरस प्रमेय याद कर लेना, आपसे बन जाएगा। सम पाइथागोरस प्रमेय कौन है? कर्ण का स्क्वायर बराबर
लंब स्क्वायर
लंब का स्क्वायर
प्लस आधार का स्क्वायर।
प्लस लंब तो यहाँ नहीं है, यहाँ ऊंचाई बोल रहा है लंब को, है ना, तो ऊंचाई ये लिख दो, ऊंचाई लंब या ऊंचाई एक ही चीज है, याद रखना, आधार का स्क्वायर। तो जरा बताओ कर्ण कितना दिया हुआ है, तो तेरह के तेरह स्क्वायर है तो स्क्वायर कर दो, समझ में आ रहा है।
तेरह सेंटीमीटर।
अब आगे देखो ऊंचाई कितना दिया हुआ है, तो एक्स माइनस सात होल स्क्वायर अब प्लस आधार तो एक्स, तो एक्स का स्क्वायर। चलो तेरह का स्क्वायर, और इसको ए माइनस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ो, तो इसको मान लो ए और इसको मान लो बी, तो ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर और माइनस टू ए बी, तो टू गुण ए का मान एक्स है और बी का मान सात।
होल स्क्वायर। बी।
चलो अब इसको मिटा देते हैं। और क्या है प्लस में एक्स स्क्वायर, तो जरा बताओ तो एक सौ उनहत्तर के एक सौ उनहत्तर रहेगा, आई एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर के x square two x square होगा कि नहीं, क्योंकि दोनों प्लस में है तो जुड़ जाएगा। अब प्लस में उनचास और माइनस में सात दूनी चौदह एक्स हो गया। चलो देखो इधर, अब इधर से भी उसको भी उधर लेके जाओ, तो टू एक्स स्क्वायर प्लस में उनचास, या पहले में लिख दो एक्स वाला, माइनस
माइनस चौदह।
प्लस उनचास, और ये प्लस में था इधर आएगा तो माइनस एक सौ। अब देखो टू एक्स स्क्वायर माइनस चौदह एक्स सबको इधर ले आते हैं। अब देखो तो उनचास प्लस में है, अब माइनस में एक सौ उनहत्तर है, तो कितना बचेगा, यहाँ माइनस में ना आ जाएगा क्योंकि माइनस वाला बड़ा है। अगर घटाओगे तो क्या आएगा जीरो, और ये दो बचेगा और एक, एक सौ बीस आएगा ना, अब बराबर में जीरो। चलो गुणनखंड विधि लगा दो यहाँ भी, या कॉमन आ रहा था कॉमन ले लो पहले, दो दो कॉमन आ जाएगा कि नहीं, तो दो कॉमन ले लो, तो इसमें क्या बचेगा एक्स स्क्वायर, आई दो सते चौदह, आई दो से साठ दूनी एक सौ बीस, अब छोटा हो जाएगा थोड़ा, तो ये हो गया एक्स स्क्वायर माइनस में सात एक्स और माइनस में साठ, ये दो गुना में इधर आएगा तो भागा में, तो जीरो ही आएगा, जीरो आएगा कि नहीं आएगा। अब साठ का एलसीएम निकालो, साठ का एलसीएम निकालो, तो दो से तीस होगा, दो से पंद्रह होगा और तीन से पाँच, तो दो गुने दो गुने तीन गुने पाँच, लाना क्या है सात लाना है, तो दो दूनी चार और तीन पचे पंद्रह, घटाने उटाने पर नहीं आने वाला, इतना सही है। कुछ आओ सोचो जी, दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह पाँच सत्रह, सात घटाएंगे तो आ जाएगा, हाँ आ जाएगा। तो एगो ले लो बारह और एगो ले लो पाँच। अच्छा जरा ये बताओ कि माइनस में सात एक्स लाना है या प्लस में? माइनस में लाना है तो माइन बड़ा वाला को माइनस कर दो और इसको प्लस में कर दो, और एक्स एक्स है तो दोनों में एक्स। आ, देखो क्या करते हैं, पहला लास्ट वाला का उसी लिख देते हैं, और एगो क्या लिखोगे माइनस में।
बारह एक्स
बराबर जीरो। समझ में आ गया। अब देखो दो दो गो में करके कॉमन लेंगे तो इसमें एक्स आएगा कॉमन, तो एक्स माइनस बारह प्लस पाँच कॉमन आएगा तो एक्स माइनस बारह होगा कि नहीं होगा। अब देखो एगो क्या हो गया एक्स माइनस बारह और एगो और हो जाएगा एक्स प्लस पाँच। अब बताओ एगो क्या हो गया एक्स माइनस बारह बराबर में जीरो एक बार लिखोगे और एक बार एक्स प्लस पाँच बराबर जीरो होगा कि नहीं होगा। तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा यहाँ और यहाँ एक्स बराबर। अच्छा जरा ये बताओ कि भुजा कभी माइनस में रह सकता है? नहीं रह सकता, तो ये वाला तो वैल्यू हम लोग नहीं लेंगे, नहीं लेंगे तो कौन सा वैल्यू लोगे बारह वाला। तो समकोण त्रिभुज का समकोण,
त्रिभुज का
समकोण त्रिभुज की आधार
बराबर बारह सेंटीमीटर।
बराबर बारह सेंटीमीटर, समकोण त्रिभुज की ऊंचाई बराबर बारह माइनस कितना हो जाएगा सात, कितना आएगा पाँच सेंटीमीटर हो गया। कर्ण तो दिया हुआ था, यही दो ना ज्ञात करना था, बस हो गया। अब एक प्रश्न और बचा हुआ है लास्ट, देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, बोल रहा है कि एक कुटीर उद्योग, यहाँ फिर से कौन सा उद्योग है, कुटीर उद्योग, एक दिन में कुछ बर्तनों का निर्माण करता है। एक विशेष दिन यह देखा गया कि प्रत्येक नग का, प्रत्येक नग निर्माण लागत में उस दिन के निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या की दोगुने से तीन अधिक है, तीन अधिक है। तो उस दिन क्या बोला, यदि उस दिन कुल निर्माण लागत नब्बे रुपया है तो निर्माण बर्तनों की संख्या और नग की लागत ज्ञात करें। ठीक है, तो सबसे पहले जो चीज़ ज्ञात करना है उसको लिखो, माना कि बर्तनों की संख्या बराबर एक्स, बर्तनों की संख्या बराबर एक्स और प्रत्येक नग की लागत। तो देखो प्रत्येक नग की लागत बराबर, अच्छा जरा ये बताओ क्या बोल रहा है लागत, देखो तो जरा बढ़िया से, एक विशेष दिन यह देखा गया कि प्रत्येक नग की निर्माण लागत उस दिन के जो बर्तन था उसको से दुगना, बर्तनों के दुगना। तो बताओ इसका तो दुगना कर दो, तो बर्तन की संख्या को क्या माने थे एक्स, तो एक्स का दुगना करने का मतलब टू एक्स हो जाएगा, दुगना ही ना हुआ, और उससे भी कौची हो रहा है तीन अधिक, तो टू एक्स प्लस क्या हो जाएगा थ्री, इतना निकल जाएगा ठीक। अब बताओ बोला यदि उस दिन की कुल निर्माण लागत, और कुल निर्माण लागत अगर ऐसे हम लोग ज्ञात करें, कुल निर्माण लागत अब देखो कुल निर्माण लागत क्या हो जाएगा, अगर बर्तन की संख्या एक है, एक्स है, और एगो का लागत कितना लग रहा है, तो उसको से गुना करेगा तो आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। अभी ऐसा प्रश्न तुरंत बढ़ाए बताए थे ना कि मान लेते हैं एगो को बनाने में लग रहा है दो रुपया, एगो को बनाने में दो रुपया, अब मान लेते हैं ये बनाया है पाँच गो, तो क्या रुपया लगेगा उसको, दस रुपया लगेगा कि नहीं लगेगा। तो यानी दो गुने क्या हो रहा है, पाँच, यहाँ पर गुने ना हो रहा है दोनों में, तो यहाँ भी तो वही काम होगा। तो ए देखो बर्तन की संख्या एक से मान लेते हैं उस दिन एक्स बना, कितना बना एक, आ एगो का कितना है टू एक्स प्लस थ्री, तो इसको से क्या कर दो, गुना कर दो, तो आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। लेकिन प्रश्न जो देखिए क्या कर रहा है, इसलिए अब चलते हैं प्रश्न से। प्रश्न कह रहा है कि मेरा तो कुल लागत ये आ रहा है, हम लोग का आया कि नहीं कुल लागत, लेकिन प्रश्न कह रहा है कि कुल लागत के रुपया है नब्बे, तो यानी बताओ ये दोनों तो कुल लागत ही है, ये भी कुल लागत है, ये भी कुल लागत है, तो ये दोनों आपस में बराबर होगा कि नहीं होगा, तो ये दोनों के बीच में बराबर दिए, बोलो गलत है नहीं है, ऐसा हो सकता है ना।
यस सर। नब्बे यस सर।
चलो अब क्या हो जाएगा, गुना करो तो, या गुना नहीं करो, ठीक है नहीं, लेकिन पहले गुना करना ही पड़ेगा। तो गुना करोगे तो क्या हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर और प्लस थ्री एक्स, ये प्लस में नब्बे था इधर आए तो बराबर जीरो। अब देखो इसको सॉल्व कर दो, आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर के टू एक्स स्क्वायर, इसमें कॉमन नहीं आ सकता, नहीं ना आएगा, काहे कि यहाँ थ्री ना है, छोड़ दो इसको, माइनस नब्बे के माइनस नब्बे, देखो ये दोनों को गुना करेंगे तो नब्बे दूनी एक सौ अस्सी, अब एक सौ अस्सी का क्या कर दो, तो दो से नब्बे, दो से पैंतालीस, तीन से पंद्रह, तीन से पाँच, तो इसको क्या लिखोगे, दो गुने दो गुने तीन गुने तीन गुने पाँच।
एक सौ अस्सी।
इसको दो टर्म में बनाना है, आ, जोड़ने या घटाने पर तीन लाना है, जोड़ने या घटाने पर तीन लाना है। दो दूनी चार, चार तिया एगो बारह ले लेते हैं, पाँच तिया पंद्रह, घटाएंगे तो आ जाएगा तीन, तीन आ जाएगा कि नहीं।
अब पंद्रह घटे।
प्लस तीन लाना है कि माइनस तीन, तो प्लस लाना है तो बड़ा वाला को कौची में मानोगे, तो इसको प्लस में और इसको
प्लस में।
माइनस
अब बोलो एक्स में है तो एक्स एक्स दोनों में लिख दो, तो एक हो गया माइनस में और एक हो गया प्लस में पंद्रह एक्स। चलो अब कॉमन निकालो दो दो करके, देखो दो आई एक्स कॉमन आएगा कि नहीं आएगा, क्योंकि दुक्का में दो भी आएगा और दुक्का में बारह भी आता है कि नहीं आता है दो के टेबल में, तो एगो एक्स इसमें बचेगा क्योंकि टू एक्स खत्म हो गया था, अब माइनस दो छक बारह, बस इतने बचेगा। अब प्लस पंद्रह कॉमन ले लो तो एक्स बचेगा माइनस पंद्रह छक्का नब्बे, तो एगो क्या हो गया, एगो हो गया एक्स माइनस छः और एगो हो गया टू एक्स प्लस पंद्रह, होगा कि नहीं होगा। देखो टू एक्स और प्लस पंद्रह बराबर में जीरो, तो एगो हो गया एक्स माइनस छः बराबर जीरो, एगो हो गया टू एक्स प्लस पंद्रह बराबर जीरो, एक्स बराबर क्या आ गया छः, यहाँ पर टू एक्स बराबर क्या आ गया माइनस पंद्रह, एक्स बराबर क्या आ जाएगा अब जरा ये बताओ कि बर्तनों की संख्या क्या माइनस में आएगा? माइनस वाला नहीं आएगा, तो यानी ये वैल्यू तो नहीं हो सकता, ये वाला होगा। तो क्या लिखेंगे, बर्तनों की संख्या बराबर एक्स था ना, एक्स का वैल्यू कितना आया, छः, छः हो गया। और लागत, तो प्रत्येक नग की लागत, तो बताओ नग की लागत क्या है, तो दो के दो आ एक्स का मान कितना आया है, छः आ प्लस तीन, तो दो छः का बारह प्लस तीन, पंद्रह रुपया।
तीन बराबर पंद्रह।
लागत को यहाँ रुपये में यहाँ भी लिख दो, रुपया रुपया। बोलो कोई प्रॉब्लम है? कोई प्रॉ-, तो ये जो एक्सरसाइज है वो समाप्त हो गया है।